नयानियम मत्ती रचित सूसमचार अध्याए एक इबराहीम की संतान, दावुद की संतान, येश्यु मसी की वन्शावली इबराहीम से इसहाक उत्पन हुआ, इसहाक से याकूब उत्पन हुआ, और याकूब से यहुदा और उसके भाई उत्पन हुए, यहुदा से फिरिस और यहुदा और तमार से जोरह उत्पन हुए, और फिरिस से हिश्रोन उत्पन हुआ, और हिश्रोन से एराम उत्पन हुआ और एराम से अम्मीन अदाब उत्पन हुआ, और अम्मीन अदाब से नहशोन, और नहशोन से सलमोन उत्पन हुआ, और सलमोन और राहब से बोज उत्पन हुआ, और बोज और रूत से उबेद उत्पन हुआ, और उबेद से यश्य उत्पन हुआ, और यश्य से दाओद राज उत्पन हुआ। बंदी होकर बाबुल पहुचाये जाने के बाद यकुन्या से शल्तियल उत्पन हुआ। जरुबाबिल से अभीहूद उत्पन हुआ। और अभीहूत से इल्याकीम उत्पन हुआ, और इल्याकीम से अजोर उत्पन हुआ, और अजोर से सदोक उत्पन हुआ, और सदोक से अखीम उत्पन हुआ, और अखीम से इलीहूद उत्पन हुआ, और इलीहूत से इल्याजर उत्पन हुआ, और इल्याजर से मत्तान उत्पन ह और मत्तान से याकूब उत्पन हुआ और याकूब से यूसुफ उत्पन हुआ जो मर्यम का पती था जिससे ईश्यू जो मसीह कहलाता है उत्पन हुआ इबराहीम से दाउद तक सब चौधा पीड़ी हुई और दाउद से बाबुल को बंदी होकर पहुचाए जाने तक चौध पीड़ी और बंदी होकर बाबुल को पहुचाए जाने के समय से लेकर मसीह तक चौधा पीड़ी हुई अब इश्यू मसीह का जन्म इस प्रकार से हुआ कि जब उसकी माता मर्यम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके एक खटे होने से पहले बैपवित्रात्मा की ओ जब वे इन बातों के सोच ही में था तो प्रभु का स्वर्गदूत उसे स्वप्न में दिखाई दे कर कहने लगा हे यूसुफ दाउद की संतान तु अपनी पत्नी मर्यम को अपने यहां ले आने से मत दर क्योंकि जो उसके गर्भ में है वह पवित्रात्मा की ओर से है वह पुत्र जनेगी और तु उसका नाम यीशु रखना क्योंकि वह अपने लोगों का उनके पापों से उधार करेगा यह सब कुछ इसले हुआ कि जो वचन प्रभु ने भविश्य दक्ता के द्वारा कहा था वह पूरा हो कि देखो एक कुवारी गर्भवती होगी और एक पुत्र जनेगी और उसका नाम इमानिवल रखा जाएगा जिसका अर्थिया है परमेश्वर हमारे साथ सो यूसुफ नींद से जागकर प्रभु के दूद की आगे के अनुसार अपनी पत्नी को अपने हाँ ले आया और जब तक वह पुत्र ना जनी तब तक वह उसके पास ना गया पर उसने उसका नाम इश्यु रखा मत्ती रचित सु समचार दूसरा अध्याए हेरोदेस राजा की दिनों में जब यहुदिया के बैतलहम में इश्यु का जन्म हुआ तो देखो पूर्व से कई जोतिशी यरुशलेम में आकर कुशन लगे कि यहुदियों का राजा जिसका जन्म हुआ है कहा है क्योंकि हमने पूर्व में उसका तारा देखा है और उसको को इखटे करके उनसे पूछा कि मसी का जन्म कहा होना चाहिए। उन्होंने उससे कहा यहुदिया के बैतलहेम में, क्योंकि भविश्य द्वक्ता के द्वारा यो लिखा गया है कि हे बैतलहेम जो यहुदा के देश में हैं, तू किसी रीती से यहुदा के अधिकारियों में चुपके सुब लाकर उनसे पूछा, कि तारा ठीक किस समय दिखाई दिया था, और उसने यह कहकर उन्हें बैटल हम भेजा, कि जाकर उस बालक के विशे में ठीक ठीक मालुम करो, और जब वह मिल जाए, तुम मुझे समाचार दो, ताकि मैं भी आकर उसको प्रणाम करो. वे राजा की बात सुनकर चले गए, और देखो, जो तारा उन्होंने पूर्व में देखा था, वे उनके आगे आगे चला, और जहां बालक था, उस जगह के ऊपर पहुँचकर ठैर गया. उस तारे को देखकर वे अती आनंदित हुए, और उस घर में पहुँचकर उस बालक को उसकी माता मर्यम के साथ देखा, और मुह के बल गिरकर उसे प्रणाम किया, और अपना अपना थैला खोलकर, उसको सोना और लोहभान और गंधरस की भेंच चड़ाई, और स्वपन में यह चितौनी पाकर कि हुरेदेश के पास फिरना जाना वे दूसरे मार्क से होकर अपने देश को चले गए, उनके चले जाने के बाद, देखो प्रभू के एक दूत ने स्वपने में यूसुफ को दिखाई दे कर कहा, उठ, उस बालक को और उसकी माता को लेकर मिश्र देश को भाग जा, और जब तक मैं तुझ से न कहूं, तब तक वही रहना, क्योंकि हिरोदेश इस बालक को ढूनने पर है कि उसे मरवा डाले, वे रात ही को उठकर बालक और उसकी माता को लेकर मिश्र को चल दिया, और हिरोदेश के मरने तक वही रहा, इसलिए कि वहवचन जो प्रभू ने भविश्यद्वक्ता के द्वरा कहा था, कि मैंने अपने पुत्र को मिश्र से बुलाया, पूरा हो। जब हिरोदेश ने यह देखा, कि जोतिशियों ने मेरे साथ ठठा किया है, तब वह क्रोध से भर गया, और लोगों को भेज कर जोतिशियों से ठीक ठीक प भविश्यद्वक्ता के द्वारा कहा गया था, वह पूरा हुआ, कि रामाह में एक करुण नाज सुनाई दिया, रोना और बड़ा विलाप, राहेल अपने बालकों के लिए रो रही थी, और शान्त होना ना चाहेती थी, क्योंकि वे है नहीं। हिरोदेश के मरने के बाद देखो, प्रभू के दूत ने मिश्र में यूस्फ को स्वप्न में दिखाई दे कर कहा, कि उठ, बालक और उसकी माता को लेकर इस्राइल के देश में चला जा, क्योंकि जो बालक के प्रान लेना चाहते थे, वे मर गए, वे उठा, और बालक और परंतु यह सुनकर कि अर्खिलाउस अपने पिता हिरोदेश की जगे यहूदिया पर राज्य कर रहा है, वहां जाने से डरा, और सुप्न में चितोनी पाकर गलील देश में चला गया, और नासरत नाम नगर में जा बसा, ताकि वहवचन पुरा हो, जो भविश्य दुक्ता के द्वारा कहा गया था, कि वह नासरी कहलाएगा, मत्ती रचित सूसमचार तीसरा अध्याय, उन दिनों में युहन्ना बप्तिस्मा देने वाला आकर, यहुदिया के जंगल में यह परचार करने लगा, कि मन फिराओ, क्योंकि जवर कर आज निकट आ गया है, यह वही है, जिसकी चर्चा यशाय भष्धक्ता के द्वारा की गई, कि जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हो रहा है, कि प्रभु का मार्ग तयार करो, उसकी सड़के सीधी करो, यह युहन्ना उट के रोम का वस्तर पहने था, और अपनी कमर में चमडे का पटका बांदे हुए और अपने अपने पापों को मानकर यरदन नदी में उससे बप्तिस्मा लिया, जब उसने बहुतेरे फरीसियों और सदूकियों को बप्तिस्मा के लिए अपने पास आते देखा, तो उनसे कहा, कि हे साप के बच्चो, तुमें किसने जता दिया कि आने वाले करोट से भाग सो मन फिराओ के योगे फल लाओ, और अपने अपने मन में यह ना सोचो, कि हमारा पिता इबराहीम है, क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ, कि परमेश्वर इन पत्थरों से इबराहीम के लिए संतान उत्पन कर सकता है, और अब कुलहारा पेड़ों की जड़ पर रखा हुआ ह इसलिए जो जो पेड अच्छा फल नहीं लाता, वे काटा और आग में जोका जाता है, मैं तो पानी से तुम्हें मन फिराओ का बप्तिस्मा देता हूँ, परम तु जो मेरे बाद आने वाला है, वे मुझ से शक्तिशाली है, मैं उसकी जूती उठाने की योगी नहीं, वे तुम्हें पवित्रात्मा और आग से बप्तिस्मा देगा, उसका सूप उसके हाथ में है, और वे अपना खलिहान अच्छी रीती से साफ करेगा, और अपने गेहुं को तो खते में खटा करेगा, परंतु भूसी को उस आग में जलाएगा, जो बुझने की नहीं, उस समय ई उजे तेरे हाथ से बप्तिस्मा लेनी की आवशकता है, और तु मेरे पास आया है, यिश्यू ने उसको यह उत्तर दिया, कि अब तो ऐसा ही होने दे, क्योंकि हमें इसी रीती से सब धार्मिक्ता को पूरा करना उचित है, तब उसने उसकी बात मान ली, और यिश्यू बप आते देखा, और देखो, यह आकाश्वानी हुई, कि यह मेरा प्रिय पुत्र है, जिससे मैं अत्यंत प्रसन हूँ, मत्ती रचित सू समचार, चौथा अध्याय, तब उस समय आत्मा इश्यू को जंगल मिले गया, ताकि इबलीश से उसकी परिक्षा हो, वह चालीस दिन और चालीस रात, निराहार रहा, अंत में उसे भूक लगी, तब परखने वाले ने पास आकर उससे कहा, यदि तु परमेश्वर का पुत्र है, तो कह दे, कि ये पत्थर रोटियं बन जाएं, उसने उत्तर दिया, कि लिखा है कि मनुष केवल रोटी ही से नहीं, परंतु हर एक वचन से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है, जीवित रहेगा, तब इबलीस उसे पवित्र नगर में ले गया, और मंदिर के कंगूरे पर खड़ा किया, और उससे कहा, यदि तु परमेश्वर का पुत्र है, तो अपने आपको नीचे गिरा दे, क्योंकि लिखा है कि व लिखा है कि तु परभू अपने परमेश्वर के परिक्षा ना कर, फिर शेतान उसे एक बहुत उंचे पहाड़ पर ले गया, और सारे जगत के राज्य और उसका विभाव दिखा कर उससे कहा, कि यदि तु गिर कर मुझे प्रणाम करे, तो मैं यह सब कुछ तुझे दे द ना कर, तब शेतान उसके पास से चला गया, और देखो स्वर्गदूत आकर उसकी सेवा करने लगे। जब उसने यह सुना कि यहनना पकड़वा दिया गया, तो वह गलील को चला गया, और नासरत को छोड़कर कफन नहूं में, जो जील के किनारे जबुलून और नप्ताली के देश में हैं जाकर रहने लगा, ताकि जो यशाया भर्षदुता के द्वारा कहा गया था, वह पूरा हो, कि जबुलून और नप्ताली के देश, जील की मार्क से यरदन के पार अन्य जातियों का गलील, जो लोग अंदकार में बैठे थे, उन्होंने बड़ी जोती की, और जो मृत्यू के देश और चाया में बैठे थे, उन्होंने जोती चमकी, उस समय से येश्यू परचार करना और यह कहना आरम किया, कि मन फिराओं क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आया है, उसने गलील की जील की किनारे फिरते हुए, दो भाईयों, अर्थात जो पत्रस कहलाता है, और उसके भाई अंद्रियास को जील में जाल डालते देखा, क्योंकि वे मच्छवे थे, और उनसे कहा, मेरे पीछे चले आओ, तो मैं तुमको मनुश्यों के पकड़ने वाले बनाऊंगा, वे तुरंत जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिए, और और वहां से आगे बढ़कर उसने और दो भाईयों, अर्था जब्दी के पुतर याकूब और उसके भाई यहनना को अपने पिता जब्दी के साथ नाओं पर अपने जालों को सुधारते देखा, और उन्हें भी बुलाया, वे तुरंत नाओं और अपने पिता को छोड़क उसके पीछे हो लिए। उसके पास लाए और उसने उन्हें चंगा किया, और गलील और दिकापुलिस और यरुशलेम और यहुदिया से और यर्दन के पार से भीड की भीड उसके पीछे हो ली। धन्य है वे जो मन के दीन है क्योंकि स्वर्ग का राज उन्ही का है। धन्य है वे जो शोक करते हैं क्योंकि वे शांती पाएंगे। धन्य है वे जो नम्र हैं क्योंकि वे प्रत्वी के अधिकारी होंगे। धन्य है वे जो धर्म के भूके और प्यासे हैं क्योंकि वे तरप्त किये जाएंगे। धन्य है वे जो दयावंत हैं क्योंकि उन पर दया की जाएगी। धन्य है वे जिनके मन शुद्ध हैं क्योंकि वे परमेश्वर को देखेंगे। धन्य है वे जो मेल करवाने वाले हैं क्योंकि वे परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। धन्य हैं वे जो धर्म के कारण सताए जाते हैं, क्योंकि स्वर्ग का राज उन्हीं का है। धन्य हो तुम, जब मनुष मेरे कारण तुम्हारी निंदा करें, और सताएं, और जूट बोल बोल कर तुम्हारे विरोध में सब प्रकार की बुरी बात कहें। आनन्दित और मगन होना, क्योंकि तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा प्थल है, इसलिए कि उन्होंने उन भविश्य दक्ताओं को, जो तुम से पहले थे, इसी रीती से सताय था। तुम प्रत्वी के नमक हो, परंतु यदि नमक का स्वात बिगड जाए, तो वे फिर कि किसी काम का नहीं, केवल इसके की बहार फेका जाए, और मनुष्यों के पैरों तले रौंदा जाए, तुम जगत की जोती हो, जो नगर पहाड पर बसा हुआ है, वे छिप नहीं सकता, और लोग दिया जलाकर पैमाने की नीचे नहीं, परंतु दीवट पर रखते हैं, तब उससे घर के सब लोगों को प्रकाश पहुंचता है, उसी प्रकार तुम्हारा उजियाला मनुष्यों के सामने चमके, कि वे तुम्हारे भले कामों को देख कर, तुम्हारे पिटा की जो स्वर्ग में हैं, बढ़ाई करें, यह ना समझो कि मैं वेवस्था या भर्ष वक्ता टलना जाएं, तब तक व्यवस्था से एक मात्रा या एक बिंदू भी बिना पूरा हुए नहीं तलेगा। इसलिए जो कोई इन छोटी से छोटी आज्याओं में से किसी एक को तोड़े और वैसा ही लोगों को सिखाए, वे स्वर्ग के राज में सबसे छोटा कहलाएगा, परंतु जो कोई उनका पालन करेगा और उन्हें सिखाएगा, वही स्वर्ग के राज में महान कहलाएगा, क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ कि यदि तुमारी धार्मिक्ता शास्त्रियों और फरीसियों की धार्मिक्ता से बढ़कर ना हो, तो तुम स्वर्ग के राज में कभ परंतु मैं तुमसे यह कहता हूँ, कि जो कोई अपने भाई पर क्रोध करेगा, वह कचहरी में दंड के योग्य होगा, और जो कोई अपने भाई को निकम्मा कहेगा, वह महासभा में दंड के योग्य होगा, और जो कोई कहे अरे मूर्क, वह नरक की आग के दंड के योग्य ह इसलिए यदि तु अपनी भेंट बेदी पर लाए और वहां तु स्मरण करे कि मेरे भाई के मन में मेरी ओर से कुछ विरोध है तो अपनी भेंट वहीं बेदी के सामने छोड़ दे और जाकर पहले अपने भाई से मेल मिलाप कर तबा कर अपनी भेंट चढ़ा जब तक तु अपने मुद्दई के साथ मारगी में है उससे जटपट मेल मिलाप कर ले कहीं ऐसा ना हो कि मुद्दई तुझे हाकिम को सौपे और हाकिम तुझे सिपाही को सौप दे और तु बंदी ग्रह में डाल दिया जाए मैं तुझ से सच कहता हूँ कि जब तक तु कौड़ी-कौड़ी भरना दे तब तक वहां से छूटने न पाएगा तुम सुन चके हो कि कहा गया था कि वेविचार ना करना परन्तु मैं तुम से यह कहता हूँ कि जो कोई किसी स्त्री पर कुद्रश्टी डाले वे अपने मन में उससे वेविचार कर चुका यदि तेरी दाहिनी आथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल कर अपने पास से फेंग दे क्योंकि तेरे लिए यही भला है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो जाए और तेरा सारा शरीर नरक में न डाला जाए यदि तेरा दाहिना हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसको काट कर अपने पास से फेंग दे क्योंकि तेरे लिए यही भला है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो जाए और तेरा सारा शरीर नरक में न डाला जाए यह भी कहा गया था कि जो कोई अपनी पत्नी को त्याग दे तो उसे त्याग पत्र दे परंतु मैं तुम से यह कहता हूँ कि जो कोई अपनी पत्नी को व्यविचार के सिवा किसी और कारण से छोड़ दे तो वह उससे व्यविचार करवाता है और जो कोई उस त्यागी पिर तुम सुन्च के हो कि पूर्वकाल की लोगों से कहा गया था कि जूटी शपत न खाना, परंतु प्रभु के लिए अपनी शपत को पूरी करना, परंतु मैं तुम से यह कहता हूं कि कभी शपत न खाना, ना तो स्वर्ग की, क्योंकि वे परमेश्वर का सिहासन है, ना धर्ती की, क्योंकि वे उसके पाऊं की चौकी है, ना यरुशलेम की, क्योंकि वे महराजा का नगर है, अपने सिर की भी शपत न खाना, क्योंकि तु एक बाल को भी ना उजला, ना काला कर सकता है, परंतु तुम्हारी बात हां की हां, या नहीं की नहीं हो, क्योंकि जो अधिक होता है वह बुराई से होता है तुम सुन चके हो कि कहा गया था कि आँख के बदले आँख और दांत के बदले दांत परंतु मैं तुम से यह कहता हूँ कि बुरे का सामना न करना परंतु जो कोई तेरे दाहिने गाल पर थपड मारे उसकी और दूसरा भी फिर दे और यदि कोई तुझ पर नालिश करके तेरा कुर्ता लेना चाहे, तो उससे दोहर भी ले लेने दे, और जो कोई तुझे कोस भर बेगार में ले जाए, तो उसके साथ दो कोस चला जा, जो कोई तुझसे मांगे उससे दे, और जो तुझसे उधार लेना चाहे, उससे मुहना तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पडूसी से प्रेम रखना और अपने बैरी से बैर, परंतु मैं तुम से यह कहता हूँ, कि अपने बैरियों से प्रेम रखो और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो, जिससे तुम अपने स्वर्गी पिता की संतान ठहर क्योंकि वे भलों और बुरों दोनों पर अपना सूर्य उद्य करता है और धर्मियों और अधर्मियों दोनों पर मेह बरसाता है क्योंकि यदि तुम अपने प्रेम रखने वालों ही से प्रेम रखो तो तुम्हारे लिए क्या फल होगा क्या महसूल लेने वाले भी ऐसा ही नह तो कौन सा बड़ा काम करते हो? क्या अन्य जाती भी ऐसा नहीं करते? इसलिए चाहिए कि तुम सिद्ध बनो, जैसा तुम्हारा स्वर्गी पिता सिद्ध है. मत्ती रचित सुसमचार छटवा अध्याए. साउधान रहो, तुम मनुश्यों को दिखाने के लिए अपने धर्म के काम न करो, नहीं तो अपने स्वर्गी पिता से कुछ भी फल न पाओगे. इसलिए जब तु दान करे तो अपने आगे तुरही न बजवा, जैसा कप्टी, सभाओं और गलियों में करते हैं, ताकि लोग उनकी बढ़ाई करें, मैं तुम से सच कहता हूँ कि वे अपना फल पा चुके. परन्तु जब तु दान करे, तो जो तेरा दाहिना हाथ करता है, उसे तेरा बाया हाथ न जानने पाए, ताकि तेरा दान गुप्त रहे, और तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है, तुझे प्रतिफल देगा. और जब तु प्रार्थना करे, तो कपटियों के समान न हो, क्योंकि लोगों को दिखाने के लिए सभाओं और सड़कों की मोणों पर खड़े होकर प्रार्थना करना उनको अच्छा लगता है. मैं तुम से सच कहता हूँ कि वे अपना प्रतिफल पाचुके. परंतु जब तु प्रार्थना करे, तो अपनी कोट्री में जा और द्वार बंद करके अपने पिता से जो गुप्त में हैं प्रार्थना कर, और तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है, तुझे प्रति सो तुम उनकी नाई न बनो, क्योंकि तुम्हारा पिता तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुम्हारी क्या-क्या आवशकता है। तुम इस रीति से प्रातना किया करो। ये हमारे पिटा तू जो स्वर्ग में है तेरा नाम पवित्र माना जाए। तेरा राज जाए। तेरी इच्छा जैसी स्वर्ग में पूरी होती है, वैसे प्रत्वी पर भी हो। हमारे दिन भर की रोटी आज हमें दे। और जिस प्रका परन्तु बुराई से बचा क्योंकि राज्य और पराक्रम और महिमा सदा तेरे ही हैं। आमीन। पर उदासी ना चाही रहे। क्योंकि वे अपना मुह बनाए रहते हैं ताकि लोग उन्हें उपवासी जाने। मैं तुम से सच कहता हूँ कि वे अपना प्रतिफल पा चुके। परम्तु जब तू उपवास करे तो अपने सिर पर तेल मल और मोध हो ताकि लोग नहीं में हैं तुझे उपवासी जाने। इस दशा में तेरा पिता जो गुपत में देखता है तुझे प्रतिफल देगा। अपने लिए प्रत्वी पर धन इखटा ना करो जहां कीड़ा और काई बिगारते हैं और जहां चोर सेंध लगाते और चुराते हैं। परम्तु अपने लिए स्वर्ग में धन इखटा करो जहां ना तो कीड़ा और ना काई बिगारते हैं और जहां चोर ना सेंध लगाते और ना चुराते हैं। क्योंकि जहां तेरा धन है वहां तेरा मन भी लगा रहेगा। शरीर का दिया आँख है। इसलिए यदि तेरी आँख निर्मल हो तो तेरा सारा शरीर भी उज्याला होगा। परंतु यदि तेरी आँख बुरी हो तो तेरा सारा शरीर भी अंधियारा होगा। इस कारण वह उज्याला जो तुझ में हैं। यदि अंदकार हो तो वह अंदकार कैसा बढ़ा होगा। कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता, क्योंकि वै एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा, वह एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुछ जानेगा, तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि अपने प्राण के लिए यह चिंता ना करना, कि हम क्या खाएंगे और क्या पिएंगे, और ना अपने शरीर के लिए कि क्या पहनेंगे, क्या प्राण भोजन से और शरीर वस्तर से बढ़कर नहीं? आकाश के पक्षियों को देखो, वे ना बोते हैं, ना काटते हैं, और ना खतों में बटोरते हैं, तो भी तुमारा स्वर्गे पिता उनको खिलाता है, क्या तुम उनसे अधिक मूल नहीं रखते? तुम में कौन हैं, जो चिंता करके अपनी अवस्ता में एक घड़ी भी बढ़ा सकता है, और वस्तर के लिए क्यों चिंता करते हो? जंगली सोसनों पर ध्यान करो, कि वे कैसे बढ़ते हैं, वे ना तो परिश्रम करते, ना कातते हैं, तो भी मैं तुम से कहता हूँ, कि सुल जेश्वर मैदान की घास को, जो आज है, और कल भाड में जोकी जाएगी, ऐसा वस्तर पहनाता है, तो हे अलप विश्वासियों, तुम को वे क्यों कर ना पहनाएगा? इसलिए तुम चिंता करके यह ना कहना, कि हम क्या खाएंगे, या क्या पिएंगे, या क्या पहनेंगे क्योंकि अन जाती इन सब वस्तों की खोज में रहते हैं, और तुम्हारा स्वर्गी पिता जानता है, कि तुम्हें ये सब वस्तों की खोज करो, तो ये सब वस्तों भी तुम्हें मिल जाएंगी, सु कल के लिए चिंता न करो, क्योंकि कल का दिन अपनी चिंता आप कर लेग आज के लिए आज ही का दुख बहुत है। और जब तेरी ही आँख में लठा है तो तू अपने भाई से क्यों कर कह सकता है कि ला मैं तेरी आँख से तिनका निकाल दूँ। हे कप्ती, पहले अपनी आँख में से लठा निकाल ले, तब तु अपने भाई की आँख का तिनका भली भाती देख कर निकाल सकेगा। पवित्र वस्तु कुत्तों का न दो, और अपने मोती स्वरों के आगे मत डालो, ऐसा नहो कि वे उन्हें पाउं तले रौंदे और पलट कर तुमको फार डाले, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, धूनो तो तुम पाउगे, खट-खटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा, क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है, और जो धूनता है वे पाता है, और जो खट-खटाता है उसके लिए खोला जाएग तुम मेंसे ऐसा कौन मनुश है? कि यदि उसका पुत्र उससे रोटी मांगे, तो वह उसे पत्थर दे? वह मचली मांगे, तो उसे साप दे? सो जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्त में देना जानते हो, तो तुम्हारा स्वर्गी पिता अपने मांगने वालों को अच्छी वस्त में क्यों न देगा? इस कारण जो कुछ तुम चाहते हो, कि मनुश्य तुमारे साथ करे, तुम भी उनके साथ वैस जो विनाश को पहुचाता है, और भहुतेरे हैं, जो उससे प्रवेश करते हैं. क्योंकि सकेत है वह फाटक, और सक्रा है वह मार्ग, जो जीवन को पहुचाता है, और थोड़े हैं, जो उससे पाते हैं. जुटे भविश्वत्ताओं से सावधान रहो, जो भेडों के भेश में तुम्हारे पास आते हैं, परंतु अंतर में फारने वाले भेडी हैं, उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे, क्या जाडियों से अंगूर वा उट कटारों से अंजीर तोड़ते हैं, इसी प्रक पेड अच्छा फल ला सकता है, जो जो पेड अच्छा फल नहीं लाता, वह काटा और आग में डाला जाता है, सो उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे, जो मुझ से हे प्रभु, हे प्रभु कहता है, उनमें से हर एक स्वर के राज में प्रवेश्ना करेगा, की इच्छा पर चलता है, उस दिन बहुतेरे मुझ से कहेंगे, हे प्रभु, हे प्रभु, क्या हमने तेरे नाम से भविश्य ध्वानी नहीं की, और तेरे नाम से दुष्ट आत्माओं को नहीं निकाला, और तेरे नाम से बहुत अचंबे के काम नहीं किए, तब मैं उनसे खुल कर कह दूँगा कि मैंने तुमको कभी नहीं जाना, हे कुकर्म करने वालो मेरे पास से चले जाओ। इसलिए जो कोई मेरी ये बातें सुनकर उन्हें मानता है, वे उस बुद्धिमान मनुश की नाई ठहरेगा, जिसने अपना घर चटान पर बनाया, और मेह बरसा, और ब मेरी ये बातें सुनता है, और उन पर नहीं चलता, वे उस बुद्धिमान मनुश की नाई ठहरेगा, जिसने अपना घर बालू पर बनाया, और मेह बरसा, और बाढ़ें आई, और आंधिया चली, और उस घर पर टक्र लगी, और वे गिर कर सत्यनाश हो गया। जब इस ये बातें कह चुका, तो ऐसा हुआ कि भीड उसके उपदेश से चकित हुई, क्योंकि वे उनके शास्त्रियों के समान नहीं, परन्तु अधिकारी की नाई उन्हें उपदेश देता था। इशु ने हाथ बढ़ा कर उसे चुआ और कहा, मैं चाहता हूँ, तु शुद्ध हो जा, और वे तुरंथ कोड से शुद्ध हो गया। इशु ने उससे कहा, देख, किसी से न कहना, परन्तु जाकर अपने आपको याजक को दिखला, और जो चढ़ावा मूसा ने ठहराया है उसे चढ़ा, ताकि उनके लिए गवाही हो। और जब वे कफर नहुम में आया, तो एक सुबेदार ने उसके पास आकर उससे बिंती की, कि हे प्रभु, मेरा सेवक घर में जोले का मारा बहुत दुखी पड़ा है। उसने उससे कहा, मैं आकर उससे चंगा करूँगा। सुबेदार ने उत्तर दिया, कि हे प्रभु, मैं इस योग्य नहीं कि तु मेरी छट के तले आए, पर केवल मुख से कह दे, तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा, क्योंकि मैं भी पराधीन मनुश्य हूँ, और सिपाही मे हाथ में हैं, और जब एक से कहता हूँ, जा, तो वे जाता है, और दूसरे को कि आ, तो वे आता है, और अपने दास से कहता हूँ, कि यह कर, तो वे करता है, यह सुनकर ईश्य ने अचंबा किया, और जो उसके पीछे आ रहे थे, उनसे कहा, मैं तुम से सच कहता हूँ, कि मै मैंने इस्राइल में भी ऐसा विश्वास नहीं पाया। और मैं तुम से कहता हूँ कि बहुतेरे पूर्व और पश्च्चम से आकर इबराहीम और इसहाक और याकूब के साथ स्वर्ग के राज में बैठेंगे, परंतु राज के संतान बाहर अंध्यारे में डाल दिये जाएं और उसका सेवक उसी घड़ी चंगा हो गया। और इश्व ने पतरस के घर में आकर उसकी सास को जवर में पड़ी देखा। उसने उसका हाथ चुआ और उसका जवर उतर गया और वै उटकर उसकी सेवा करने लगी। जब संध्या हुई तवे उसके पास बहुत से लोगों क लाए जिनमें दुश्ट आत्माएं थी और उसने उन आत्माओं को अपने वचन से निकाल दिया और सब बिमारों को चंगा किया, ताकि जो वचन ये शाया भष्दत्ता के द्वारा कहा गया था वह पूरा हो कि उसने आप हमारे दरुबलताओं को ले लिया और हमारे बिमा जहां कहीं तू जाएगा, मैं तेरे पीछे-पीछे हो लूँगा। ईशु ने उससे कहा, लोमणियों के भट और अकाश के पक्षियों के बसेरे होते हैं, परन्तु मनुष के पुत्र के लिए सिर धरने की भी जगय नहीं है। एक और चेले ने उससे कहा, हे प्रभू, मुझे पहले जाने दे, कि अपने पिता को गाड़ दूँ। ईशु ने उससे कहा, तू मेरे पीछे हो ले, और मुर्दों को अपने मुर्दे गाड़ने दे। जब वे नाव पर चड़ा, तो उसके चेले उसके पीछे हो लिए, और देखो जील में एक ऐसा बड़ा तुफान उठा कि नाओ लहरों से धपने लगी और वे सो रहा था। तब उनोंने पास आकर उसे जगाया और कहा हे प्रभू हमें बचा हम नाश्वे जाते हैं। उसने उनसे कहा हे अल्प विश्वासियो क्यों डरते हो। तब उसने उठकर आंधी और पानी को डाटा और सब शान्त हो गया। और लोग अचमभा करके कहने लगे कि है कैसा मनुष्य है कि आंधी और पानी भी उसकी आग्या मानते हैं। जब वह उस पार गदरेनियों के देश में पहुँचा तो दो मनुष जिन में दुश्टात्माएं थीं कबरों से निकलते हुए उसे मिले जो इतने प्रचंड थे कि कोई उस मार्क से जा नहीं सकता था। और देखो उन्होंने चिला कर कहा हे परमेश्वर के पुत्र हमारा तुछ से क्या काम। क्या तु समय से पहले हमें दुख दिने यहां आया है। उनसे कुछ दूर बहुत से स्वर में भेज दे। उसने उनसे कहा जाओ वे निकल कर सोरों में पैठ गए और देखो सारा जुंड कलाले पर से जपट कर पानी में जा पड़ा और डूब मरा। और चरवाहे भागे और नगर में जाकर ये सब बातें और जिन में दुश्टात्माएं थे उनका सारा हाल कह सुन आया और देखो सारे नगर की लोग येशु से भेट करने को निकल आये और उसे देखकर बिंती की कि हमारे सिवानों से बाहर निकल जा। मत्ती रचित सु समचार नौमा अध्याये फिर वे नाव पर चड़कर पार गया और अपने नगर में आया और देखो कई लोग एक ज श्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा हे पुत्र धालस बांध तेरे पाप शमा हुए और देखो कई शास्त्रियों ने सोचा कि यह तो परमिश्वर की निंदा करता है। येश्व ने उनके मन की बातें मालूम करके कहा कि तुम लोग अपने अपने मन में बुरा व जान लो कि मनुष्य के पुत्र को प्रत्वी पर पाप शमा करने का अधिकार है। उसने जोले के मारे हुए से कहा उठ अपनी खाट उठा और अपने घर चला जा। वै उठकर अपने घर चला गया। लोग यह देखकर डर गए और परमिश्वर की महिमा करने लगे जिसने म आगे बढ़कर ईश्य ने मत्ती नाम एक मनुष्य को महसूल की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा मेरे पीछे हो ले। वै उठकर उसके पीछे खो लिया। और जब वै घर में भोजन करने के लिए बैठा तो बहुतेरे महसूल लेने वाले और पापी आकर ईश्य और उसके चेलों के साथ खाने बैठे। यह देखकर फरीसियों ने उसके चेलों से कहा तुम्हारा गुरु महसूल लेने वालों और पापियों के साथ क्यों खाता है। उसने यह सुनकर उन से कहा वैद्य भले चंगों को नहीं परंतो बिमारों को अवश्य है। सो तुम जाकर इसका अर्थ सीख लो, कि मैं बलिदान नहीं, परंतु दया चाहता हूँ, क्योंकि मैं धर्मियों को नहीं, परंतु पापियों को बुलाने आया हूँ, तब यहन्ना के चेलों ने उसके पास आकर कहा, क्या कारण है, कि हम और फरीसी इतना उपवास करते हैं, प पर वे दिनाएंगे कि दुला उनसे अलग किया जाएगा, उस समय वे उपवास करेंगे, कोरे कपले का पैवंद, पुराने पहिरावन पर कोई नहीं लगाता, क्योंकि वे पैवंद, पहिरावन से और कुछ खीच लेता है, और वे अधिक फट जाता है, और नया दाखरस प अशके नाश हो जाती हैं, परन्तु नया दाखरस नई मशकों में भरते हैं, और वे दोनों बची रहती हैं, वे उनसे ये बातें कही रहा था, कि देखो एक सरदार ने आकर उससे प्रणाम किया, और कहा, मेरी पुत्री अभी मरी है, परन्तु चल कर अपना हाथ उस पर लोहु बैदा था, उसके पीछे से आकर उसके वस्तर के आचल को छू लिया, क्योंकि वे अपने मन में कहती थी, यदी में उसके वस्तर ही को छू लूँगी, तो चंगी हो जाऊंगी, इश्यू ने फिर कर उससे देखा और कहा, पुत्री धारस बांध, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है, सो वेस्तरी उसी घड़ी चंगी हो गई, जब इश्यू उसरदार के घर में पहुँचा, और बांसली बजाने वालों और भीड को हुलन मचाते देखा, तब कहा, हट जाओ, लड़की मरी नहीं, पर सोती है, इस पर वे उसकी हसी करने लगे, पर उसने भीतर जाकर लड़की का हाथ पकड़ा, और वे जी उठी, और इस बात की चर्चा उस सारे देश में फैल गई, जब इश्यू वहां से आगे बढ़ा, तो दो अंधे उसके पीछे यह पुकारती हुए चले, कि हे दाओद की संतान हम पर दया कर, जब वे घर में पहु उन्हों नों उससे कहा, हाँ प्रभू, तब उसने उनकी आखें चूकर कहा, तुम्हारे विश्वास के अनुसार तुम्हारे लिए हो, और उनकी आखें खुल गई, और इश्यू ने उन्हें चिता कर कहा, सावधान, कोई इस बात को न जाने, परणों ने निकल कर सारे दे निकाल दी गई, तो गुंगा बोलने लगा, और भीड ने अचंबह करके कहा, कि इस्राइल में ऐसा कभी नहीं देखा गया, परंतु फरीसियों ने कहा, यह तो दुश्टात्मों के सरदार की सहायता से, दुश्टात्मों को निकालता है, और इश्यू सब नगरों और भीड को देखा, तो उसको लोगों पर तरसाया, क्योंकि वे उन भेडों की नाई, जिनका कोई रखवाला ना हो, व्याकुल और भटके हुए से थे, तब उसने अपने चेलों से कहा, पक्के खेत तो बहुत हैं, पर मजदूर थोड़े हैं, इसलिए खेत के स्वामी से बिं पर उसने अपने बारह चेलों को पास बुलाकर, उन्हें अशुद आत्माओं पर अधिकार दिया, कि उन्हें निकालें, और सब प्रकार की बिमारियों, और सब प्रकार की दुरबलताओं को दूर करें, और बारह प्रेड़तों के नाम ये हैं, पहिला शमौन, जो पत्रस क तुर्मई थोमा, और महसूल लेने वाला मत्ती, हल्फई का पुत्र याकुब और तद्दै, शमौन कनानी और यहुदा इसकरियोती, जिसने उसे पकड़वा भी दिया, इन बारहों को ईशु ने यह आग्या दे कर भेजा, कि अन्ने जातियों की ओर न जाना, और सामरियों के किसी नगर में प्रवेशना करना, परंतु इस्राइल के घराने ही की, खोई हुई भेडों के पास जाना, और चलते चलते प्रचार कर कहो, कि स्वर्ग का राज्य निकट आ गया है, बिमानों को चंगा करो, मरे हुऊं को जिलाओ, कोडियों को शुद करो, दुष्टात्म को निकालो, तुमने सेंत मेत पाया है, सेंत मेत दो, अपने पटकों में ना तो सोना, और ना रूपा, और ना तामबा रखना, मार्क के लिए ना जोली रखो, ना दो कुर्ते, ना जूते, और ना लाठी लो, क्योंकि मजदूर को उसका भोजन मिलना चाहिए, जिस किसी न से न निकलो, उसी के यहां रहो, और घर में प्रवेश करते हुए उसको आशीश देना, यदि उस घर के लोग योग्य होंगे, तो तुम्हारा कल्यान उन पर पहुँचेगा, परंतु यदि वे योग्य न हो, तो तुम्हारा कल्यान तुम्हारे पास लोटाएगा, और जो कोई तुम्हें ग्रहन न करे और तुम्हारी बातें न सुने उस घर या उस नगर से निकलते हुए अपने पाउं की धूल जार डालो। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि न्याय के दिन उस नगर की दशा से सदोम और अमोरा के देश की दशा अधिक सहने योगे होगी। देखो, मैं तुम्हें भेडों की नाई भेडियों के बीच में भेजता हूँ, सो सापों की नाई बुद्धिमान और कबूत्रों की नाई भोले बनो, परंतु लोगों से सावधान रहो, क्योंकि वे तुम्हें महासभाओं में सौपेंगे और अपनी पंचायतों में तुम्ह कोड़े मारेंगे, तुम मेरे लिए हाकिमों और राजाओं के सामने उन पर और अन जातियों पर गवाह होने के लिए पहुचाये जाओगे, जब वे तुम्हें पकड़वाएंगे, तो यह चिंता ना करना, कि हम किस रीती से या क्या कहेंगे, क्योंकि जो कुछ तुमको कह रहना होगा, वे उसी घड़ी तुम्हें बता दिया जाएगा, क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं हो, परंतु तुम्हारे पिता का आत्मा तुम में बोलता है, भाई, भाई को और पिता पुत्र को घात के लिए सौपेंगे, और लड़के वाले माता-पिता के विरोध में मरवा डालेंगे, मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर रखेंगे, पर जो अंत तक धीरज धरे रहेगा, उसी का उध्धार होगा, जब वे तुम्हें एक नगर में सताएं, तो दूसरे को भाग जाना, मैं तुमसे सच कहता हूँ, तुम इस्राइल के सब नगरों में ना फिर चुकोगे कि मनुष का पुत्र आ जाएगा, चेला अपने गुरू से बड़ा नहीं, और ना दास अपने स्वामी से, चेले का गुरू के और दास का स्वामी के बराबर होना ही भहुत है, जब उन्होंने घर के स्वामी को शेतान कहा, तो उसके घरवालों को क्यों कहिंगे, सो उनसे मत डरना, क्योंकि कुछ धपा नहीं, जो खोला न जाएगा, और ना कुछ छिपा है, जो जाना न जाएगा, जो मैं तुमसे अंधियारे में कहता हूँ, उससे उज्याले में कहो, और जो कानो कान सुनते हो, उससे कोठों पर से प्रचार करो, जो शरील को घात करते हैं, पर आत्मा को घात नहीं कर सकते, उनसे मत डरना, पर उसी से डरो जो आत्मा और शरीर दोनों को नरक में नाश कर सकता है, क्या पैसे में दो गरईये नहीं बिक्ती, तो भी तुमारे पिता की इच्छा की बिना, उन में से एक भी भूमी पर नहीं गिर सकती, तुम्हारे सिर के बाल भी सब गिने हुए हैं। इसलिए डरो नहीं, तुम बहुत गुरौईईों से बढ़ कर हो। जो कोई मनुश्यों के सामने मुझे मान लेगा, उसे मैं भी अपने स्वर्गी पिता के सामने मान लूँगा, पर जो कोई मनुश्यों के सामने मेरा इंकार उससे मैं भी अपने स्वर्गी पिता के सामने इनकार करूँगा। यह ना समझो कि मैं प्रत्वी पर मिलाप कराने को आया हूँ। मैं मिलाप कराने को नहीं पर तलवार चलवाने आया हूँ। वह मेरे योगी नहीं। और जो बेटा या बेटी को मुझसे अधिक प्रिय जानता है वह मेरे योगी नहीं। और जो अपना क्रूस लेकर मेरे पीछे ना चले वह मेरे योगी नहीं। जो अपने प्रान बचाता है वह उसे खोएगा। और जो मेरे कारण अपना प्रान खोता वे उसे पाएगा। एक कटोरा ठंडा पानी पिलाए। मैं तुम से सच कहता हूँ। वे किसी रीती से अपना प्रतिफल न खोएगा। मत्ती रचित सु समचार ग्यारमा अध्याए। जब ईशु अपने बारह चेलों को आग्या दे चुका, तो वे उनके नगरों में उपदेश और प्रचार करने को वहां से चला गया। योहना ने बंदी ग्रह में मसी के कामों का समचार सुनकर, अपने चेलों को उससे यह पूछने भेजा, कि क्या आने वाला तु ही है, या हम दूसरे की बाट जो है। यिशु ने उत्तर दिया, कि जो कुछ तुम सुनते हो और देखते हो, वे सब जाकर योहना से कह दो, कि अंधे देखते हैं, और लंगले चलते फिरते हैं, कोढी शुध किये जाते हैं, और बहिरे सुनते हैं, मुर्दे जिलाये जाते हैं, और कंगालों को सुसमचार सुना तुम जंगल में क्या देखने गए थे? क्या हावा से हिलते हुए सरकंडे को? फिर तुम क्या देखने गए थे? क्या कोमल वस्तर पहने हुए मनुष्य को? देखो, जो कोमल वस्तर पहनते हैं, वे राजभावनों में रहते हैं. तो फिर क्यों गए थे? क्या किसी भविश्द भुष्वत्ता को देखने को? हाँ, मैं तुमसे कहता हूँ, बरन भुष्वत्ता से भी बड़े को. यह वही है जिसके विश्य में लिखा है कि देख, मैं अपने दूत को तेरे आगे भेशता हूँ, जो तेरे आगे तेरा मार्ग तयार करेगा. मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि जो स्थ्रियों से जन्वें है, उन में से यहन्ना बप्तिस्मा देने वाले से कोई बड़ा नहीं हुआ, पर जो स्वर के राज में छोटे से चोटा है, वह उस से बड़ा है. योहनना बप्तिस्मा देने वाले की दिनों से अब तक स्वर के राज पर जोर होता रहा है और बलवान उसे छीन लेते हैं योहनना तक सारे भविश द्वक्ता और व्यवस्ता भविश द्वानी करते रहे और चाहो तो मानो एलिया जो आने वाला था वे यही है जिसके सुनने के कान हो वे सुन ले मैं इस समय के लोगों की उपमा किस से दूँ वे उन बालकों के समान है जो बाजारों में बैठे हुए एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं कि हमने तुम्हारे लिए बांसली बजाए और तुम ना नाचे हमने विलाप किया और तुमने च्छाती नहीं पीती क्योंकि यहनना ना खाता आया और ना पीता और वे कहते हैं कि उसमें दुष्टात्मा है मनुष का पुत्र खाता पीता आया और वे कहते हैं कि देखो पेटू और पियकड मनुष महसूल लेने वालों और पापियों का मित्र पर ग्यान अपने कामों से सच्चा ठहराया गया है तब वे उन सामर्थ के काम तुम में किये गए, यदि वे सूर और सैदा में किये जाते, तो टाट ओड़कर और रात में बैटकर वे कप के मन फिरा लेते, परंतु मैं तुम से खहता हूँ, कि न्याएक के दिन तुम्हारी दशा से सूर और सैदा की दशा अधिक सहने योग्य होगी, और ह ये कफर नहूम, क्या तु स्वर्ग तक उंचा किया जाएगा? तु तो अधलोग तक नीचे जाएगा, जो सामर्थ के काम तुझ में किये गए, यदि सदोम में किये जाते, तो वे आज तक बना रहता, पर मैं तुम से कहता हूँ, कि न्याएक के दिन तेरी दशा से सदोम क देश की दशा अधिक सहने योग्य होगी. उसी समय ईशु ने कहा, हे पिता, स्वर्ग और प्रत्वी के प्रभू, मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ, कि तुने इन बातों को ग्यानियों और समस्दारों से छिपा रखा, और बालकों पर प्रगट किया है. हाँ, हे पिता, क् कि तुझे यही अच्छा लगा. मेरे पिताने मुझे सब कुछ सौपा है, और कोई पुतर को नहीं जानता केवल पिता, और कोई पिता को नहीं जानता केवल पुतर, और वे जिस पर पुतर उसे प्रगट करना चाहे. हे शब परिश्रम करने वालों, और बोच से दबे मेरे लोगो मेरे पास आओ, मैं तुम्हे विश्राम दूंगा। मेरा जुआ अपने ऊपर उठालो और मुझ से सीखो, क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ, और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे, क्योंकि मेरा जुआ सहज और मेरा बोज हलका है। मत्ती रचित सू समचार बारवा अध्याय उससे मैं इश्यू सब्ध के दिन खेतों में से होकर जा रहा था, और उसके चेलों को भूक लगी, सुवे बालें तोड़ तोड़ कर खाने लगे। फरिसियों ने यह देख कर उससे कहा, देख, तेरे चेले वह काम कर रहे हैं जो सब्ध के दिन करना उचित नहीं। उसने उनसे कहा, क्या तुमने नहीं पढ़ा, कि दाउद ने जब वह और उसके साथ ही भूके हुए तो क्या किया, वह क्यों कर परमेश्यों के घर में गया और भेंट की रोटिया खाईं, जिने खाना न तो उसे और नो उसके साथियों को, पर केवल याजगों को उचित था। या तुमने विवस्था में नहीं पढ़ा, कि याजग सब्ध के दिन मंदिर में, सब्ध के दिन की विधी को तोड़ने पर भी निर्दोश ठहरते हैं, पर मैं तुम से कहता हूँ, कि यहाँ वह है, जो मंदिर से भी बड़ा है, यदि तुम इसका अर्थ जानते कि मैं दयास से प्रसन हूँ, बलिदान से नहीं, तो तुम निर्दोश को दोशी न ठहराते, मनुष का पुत्र तो सब्ध के दिन का भी प्रभू है। वहां से चल कि क्या सब्ध के दिन चंगा करना उचित है। उसने उनसे कहा, तुम में ऐसा कौन है जिसकी एक ही भीड हो, और वह सब्ध के दिन गढ़े में गिर जाए, तो वह उसे पकड़ करना निकाले। भला मनुष का मूल्य भीड से कितना बढ़कर है, इसलिए सब्ध के दिन भला करना उचित है। तब उसने उस मनुष से कहा, अपना हाथ बढ़ा, उसने बढ़ाया, और वह फिर दूसरे हाथ की नाई अच्छा हो गया। तब फरीसियों ने बाहर जाकर उसके वरोध में सम्मती की, कि उसे किस प्रकार नाश करें, यह जानकर इश्यू वहां से चला गय और बहुत लोग उसके पीछे हो लिये, और उसने सब को चंगा किया, और उन्हें चिताया कि मुझे प्रगट न करना, कि जो वच्छन यशाया भिश द्वक्ता के द्वारा कहा गया था, वह पूरा हो, कि देखो यह मेरा सेवक है, जिससे मैंने चुना है, मेरा प्रिये, ज धूम मचाएगा, और ना बाजारों में कोई उसका शब्द सुनेगा, वह कुछले हुए सरकंडे को न तोडेगा, और धुआ देती हुई बत्ती को न बुझाएगा, जब तक न्याय को प्रबल न कराए, और अन्य जातियां उसके नाम पर आशा रखेंगी, तब लोग एक या दाउद की संतान का है, परंतु फरीसियों ने यह सुनकर कहा, यह तो दुष्टात्मों के सरदार शेतान की सहायता के बिना दुष्टात्मों को नहीं निकालता, उसने उनके मन की बात जानकर उन से कहा, जिस किसी राज में फूट होती है, वह उजड जाता है, और कोई नगर या घराना जिसमें फूट होती है, बनाना रहेगा, और यदि शेतान ही शेतान को निकाले, तो वे अपना ही व्रोधी हो गया है, फिर उसका राज क्यों कर बना रहेगा, भला यदि मैं शेतान की सहायता से दुष्टात्मों को निकालता हूं, तो तुम्हारे वंश क इसकी सहायता से निकालते हैं, इसलिए वे ही तुम्हारा न्याय चुकाएंगे, पर यदि मैं परमेशर के आत्मा की सहायता से दुष्टात्मों को निकालता हूं, तो परमेशर का राज तुम्हारे पास आपहुचा है, या क्यों कर कोई मनुष किसी बलवंद के घर में तोरता वे बिथराता है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि मनुष का सब प्रकार का पाप और निंदा क्षमा की जाएगी, पर आत्मा की निंदा क्षमा ना की जाएगी, जो कोई मनुष के पुत्र के विरोध में कोई बात कहेगा, उसका यह अपराद क्षमा किया जाएगा परंतु जो कोई पवित्रात्मा की वरोध में कुछ कहेगा, उसका अपराध ना तो इस लोक में और ना परलोक में ख्षमा किया जाएगा यदि पेड को अच्छा कहो तो उसके फल को भी अच्छा कहो, या पेड को निकम्मा कहो तो उसके फल को भी निकम्मा कहो, क्योंकि पेड फली से पहचाना जाता है हे साप के बच्चो, तुम बुरे होकर अक्योंकर अच्छी बातें कह सकते हो, क्योंकि जो मन में भरा है वही मुँपर आता है भला मनुष मन के भले भंडार से भली बातें निकालता है, और बुरा मनुष बुरे भंडार से बुरी बातें निकालता है और मैं तुमसे कहता हूँ कि जो जो निकम्मी बातें मनुष्य कहेंगे, न्याए के दिन हर एक बात का लेखा देंगे, क्योंकि तु अपनी बातों के कारण निर्दोश और अपनी बातों ही के कारण दोशी ठहराय जाएगा. इस पर कितने शास्त्रियों और फरीसियों ने उससे कहा, हे गुरू, हम तुछ से एक चिन्ध देखना चायते हैं। उसने उन्हें उत्तर दिया, कि इस युक के बुरे और विविचारी लोग चिन्ध ढूनते हैं, परंतु यूनुस भष्धवत्ता के चिन्ध को छोड़, को और चिन्ध उनको न दिया जाएगा। यूनुस तीन रात दिन जल जन्तु के पेट में रहा, वैसे ही मनुश का पुत्र तीन रात दिन प्रत्वी के भीतर रहेगा। नीन्वे के लोग न्याय के दिन इस युक के लोगों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएंगे, क्यो कि उन्होंने यूनुस का प्रचार सुनकर मन फिराया, और देखो, यहाँ वै है जो यूनुस से भी बड़ा है। दखिन की रानी न्याय के दिन इस युक के लोगों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएगी, क्योंकि वैसुलेमान का ज्यान सुनने के लिए प्रत्वी की कि मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी लोट जाऊंगी, और आकर उसे सूना, जाला बुहारा और सजा सजाया पाती है। तब वै आकर अपने से और बुरी साथ आत्माओं को अपने साथ ले आती है, और वै उसमें पैठ कर वहां बास करती हैं, और उस मनुष की तो देखो उसकी माता और भाई बाहर खड़े थे और उससे बाते करना चाहते थे। किसी ने उससे कहा देख, तेरी माता और तेरे भाई बाहर खड़े हैं, और तुझसे बाते करना चाहते हैं। यह सुन, उसने कहने वाले को उत्तर दिया, कौन है मेरी माता और कौन है मेर मेरे भाई और अपने चेलूं की और अपना हाथ बढ़ा कर कहा, देखो, मेरी माता और मेरे भाई ये हैं, क्योंकि जो कोई मेरे स्वर्गी पिता की एक्छा पर चले, वही मेरा भाई और बहिन और माता हैं। द्रश्टान्तों में बहुत सी बात ने कहीं, कि देखो एक बोने वाला बीज बोने निकला, बोते समय कुछ बीज मार्ग के किनारे गिरे और पक्षियों ने आकर उन्हें चुग लिया, कुछ पत्रिली भूमी पर गिरे, जहां उन्हें बहुत मित्टी ना मिली और गहरी मित ना मिलने के कारण वे जल्दी उगाए, पर सूरज निकलने पर वे जल गए, और जड़ना पकड़ने से सूख गए, कुछ जाडियों में गिरे, और जाडियों ने बढ़कर उन्हें दबा डाला, पर कुछ अच्छी भूमी पर गिरे, और फल आए, कोई सो गुना, कोई पान हो, वे सुन ले, और चेलों ने पास आकर उससे कहा, तु उनसे द्रश्टांतों में क्यों बाते करता है, उसने उत्तर दिया, कि तुमको स्वर्क के राज के भेदों की समझ दी गई है, पर उनको नहीं, क्योंकि जिसके पास है, उससे दिया जाएगा, और उसके पास बहुत हो जाएगा, पर जिसके पास कुछ नहीं है, उससे जो कुछ उसके पास है, वे भी ले लिया जाएगा, मैं उनसे द्रश्टांतों में इसी लिए बाते करता हूँ, कि वे देखते वे नहीं देखते, और सुनते वे नहीं सुनते और नहीं समझते, और उनके विश्य पर धन्य है तुमारी आखें कि वे देखती है और तुमारे कान कि वे सुनते हैं क्योंकि मैं तुम से सच कहता हूँ कि बहुत से भष्ष दक्ताओं ने और धर्मियों ने चाहा कि जो बाते तुम देखते हो देखें पर न देखी और जो बाते तुम सुनते हो सुने पर न सुनी सो तुम बोने वाले का दृष्टान सुनो, जो कोई राजिका वचन सुनकर नहीं समझता, उसके मन में जो कुछ बोया गया था, उसे वह दुष्ट आकर छीन ले जाता है, यह वही है जो मार्ग के किनारे बोया गया था, और जो पत्रीली भूमी पर बोया गया, यह वह है जो वचन सुनकर तुरंत आनंद के साथ मान लेता है, पर अपने में जड़ ना रखने के कारण वै थोड़े ही दिन का है, और जब वचन के कारण कलेश या उपद्रव होता है, तो तुरंत थोकर खाता है, जो जाडियों में बोया गया, यह वह है जो वचन को सुनता है, पर इ वचन को सुनकर समझता है, और फल लाता है, कोई सो गुना, कोई साथ गुना, कोई तीस गुना, उसने उन्हें एक और द्रश्टान्त दिया, कि स्वर्ग का राज उस मनुष के समान है, जिसने अपने खेत में अच्छा बीजबोया, पर जब लोग सो रहे थे, तो उसका ब समामी, क्या तुने अपने खेत में अच्छा बीजबोया था, फिर जंगली दाने के पौधे उसमें कहां से आए, उसने उनसे कहा, यह किसी बैरी का काम है, दासों ने उससे कहा, क्या तेरी इच्छा है कि हम जाकर उनको बटोर ले, उसने कहा ऐसा नहीं, ना हो कि जंगली वालों से कहूंगा, पहले जंगली दाने के पौधे बटोर कर जलाने के लिए, उनके गठे बांद लो, और गेहुं को मेरे खत्ते में खटा खरो, उसने उन्हें एक और द्रश्टान दिया, कि स्वर्क कर आज राई के एक दाने के समान है, जिसे किसी मनुष्णे लेकर बढ़ जाता है, तब सब साग पात से बढ़ा होता है, और ऐसा पेड़ हो जाता है कि आकाश के पक्षी आकर उसकी डालियों पर बसेरा करते हैं। उसने एक और द्रश्टान उन्हें सुनाया, कि स्वर्क का राज्य खमीर के समान है, जिसको किसी स्त्री ने लेकर तीन पसे कि जो वचन भविश दोक्ता के द्वारा कहा गया था, वे पूरा हो कि मैं द्रश्टान कहने को अपना मूझ खोलूंगा, मैं उन बातों को जजगत की उत्पत्ती से गुप्त रही हैं, प्रगत करूंगा। तब वे भीड को छोड़कर घर में आया, और उसके चेलों नो उ अच्छा बीज राज के संतान और जंगली बीज दुष्ट के संतान हैं, जिस बैरी ने उनको बोया वे शैतान हैं, कटनी जगत का अंत हैं और काटने वाले स्वर्गदूत हैं, सो जैसे जंगली दाने बटोरे जाते और जलाए जाते हैं, वैसा ही जगत के अंत में होगा, मनुष्य का पुत्र अपने स्वर्ग दूतों को भेजेगा, और वे उसके राज में से सब ठोकर के कारणों को और कुकर्म करने वालों को इखटा करेंगे, और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे, वहां रोना और दांत पीसना होगा, उस समय धर्मी अपने पिता के राज म सूरी की नाई चमकेंगे, जिसके कान हो वह सुन ले, स्वर्ग का राज खेत में छिपे हुए धन के समान है, जिसे किसी मनुष्य ने पाकर छिपा दिया, और मारे आनंद के जाकर और अपना सब कुछ बेच कर उस खेत को मोल लिया, फिर स्वर्ग का राज एक व्यापारी क समान है, जो अच्छे मोतियों की खोज में था, जब उसे एक बहमूल ले मोति मिला, तो उसने जाकर अपना सब कुछ बेच डाला, और उसे मोल ले लिया, फिर स्वर्ग का राज उस बड़े जाल के समान है, जो समुद्र में डाला गया, और हर प्रकार की मशलियों को समेत और जब भर गया, तो उसको किनारे पर खीच लाए, और बैठ कर अच्छी अच्छी तो बरतनों में खटा किया, और निकम्मी निकम्मी फेंग दी, जगत के अंत में ऐसा ही होगा, स्वर्ग दूद्र आकर दुष्टों को धर्मियों से अलग करेंगे, और उन्हें आग के क बुंद में डालेंगे, वहां रोना और दात पीसना होगा, क्या तुमने ये सब बातें समझी? उन्होंने उससे कहा, हाँ, उसने उनसे कहा, इसलिए हर एक शास्त्री जो स्वर्ग के राज का चेला बना है, उस ग्रहस्त के समान है, जो अपने भंडार से नई और पुरानी वस्तों में निकालता है, जब ईशु ये सब द्रिश्टान्त कह चुका, तो वहां से चला गया, और अपने देश में आकर उनकी सभा में उन्हें ऐसा उपदेश देने लगा, कि वे चकित होकर कहने लगे, कि इसको यह ग्यान और सामर्थ के काम कहां से मिले, क्या यह ही का बेटा नहीं, और क्या इसकी माता का नाम मरियम, और इसके भायों की नाम याकुब, और यूसुफ, और शमौन, और यहूदा नहीं, और क्या इसकी सब बहने हमारे बीच में नहीं रहती, फिर इसको यह सब कहां से मिला, सो उन्होंने उसके कारण ठोकर खाई, पर सामर्थ के काम नहीं किये। क्योंकि यहना ने उससे कहा था कि इसको रखना तुझे उचित नहीं है। और वह उससे मार डालना चाहता था पर लोगों से डरता था क्योंकि वह उससे भविश द्वक्ता जानते थे। पर जब हिरुदेस का जन्म दिन आया, तो हिरुदियास की बेटी ने उत्सों में यहना बब्तिस्मा देने वाले का सिर्थाल में यहीं मुझे मंगवा दे। राजा दुखित हुआ पर अपनी शपत के और साथ बैठने वालों के कारण आग्या दी कि दे दिया जाए। और जेल खाने में लोगों को भेज कर यहना का सिर्थाल में लाया गया और लड़की क दिया गया और वह उसको अपनी मा के पास ले गई और उसके चेलों ने आकर और उसकी लोत को ले जाकर गाड़ दिया और जाकर इश्य को समचार दिया। जब इश्युने यह सुना तो नाव पर चड़कर वहाँसे किसी सुनसान जगह एकांट में चला गया और लोग यह उसके पीछे हो लिये। उसने निकल कर बड़ी भीर देखी और उन पर तरस खाया और उसने उनके बिमारों को चंगा किया। जब सांज हुई तो उसके चेलों ने उसके पास आकर कहा। यह तो सुनसान जगा है। और देर हो रही है। लोगों को विदा किया जाए कि वे बस् उसने उससे कहा, यहां हमारे पास पांच रोटी और दो मचलियों को छोड़ और कुछ नहीं है। उसने कहा, उनको यहां मेरे पास ले आओ। तब उसने लोगों को घास पर बैठने को कहा, और उन पांच रोटीयों और दो मचलियों को लिया, और स्वर्ग की ओर देखकर धन्यवाद दिया, और रोटियां तोड तोड कर चेलों को दी, और चेलों ने लोगों को, और सब खाकर तुरुप्त हो गए, और उन्होंने बचे हुए टुक्रों से भरी हुई बारह टोकरियां उठाई, और खाने वाले स्त्रियों और बालकों को छोड़कर पाँच हजार पुरिशों के अटकल थे और उसने तुरंत अपने चेलों को बर्बस नाओ पर चढ़ाया कि वे उससे पहले पार चले जाएं जब तक कि वे लोगों को विदा करें। चेले उसको जील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे वे भूत है और डर के मारे चिल्ला उठे। इशु के पास जाने को पानी पर चलने लगा। पर हवा को देखकर डर गया और जब डूबने लगा तो चिल्ला कर कहा हे प्रभू मुझे बचा। इशु ने तुरंध हात बढ़ा कर उसे थाम लिया और उससे कहा हे अल्प विश्वासी तूने क्यों संदे किया। जब नाव पर चड़ गए तो हवा थम गई। इस पर जो नाव पर थे उन्होंने उसे दन्डवत करके कहा सच मुझ तू परमेश्वर का पुत्र है। वे पार उतर कर गन्ने सरत देश में पहुँचे और वहां के लोगों ने उसे पहचान कर आसपास के सारे देश में कहला भेजा और सब बिमारों को उसके पास लाए। और उससे बिंती करने लगे कि वे उन्हें अपने वस्तर के आचल ही को छूने दे और जितनों ने उसे चुआ वे चंगे हो गए। मत्ती रचित सु समचार पंदरवा अध्याए। तब यरुशलेम से कितने फरीसी और शास्त्री ईशु के पास आकर कहने लगे। तेरे चेले पुर्णियों की रीतों को क्यों टालते हैं कि बिना हाद धोय रोटी खाते हैं। उसने उनको उत्त पिता या माता को बुरा कहे, वह मार डाला जाए। पर तुम कहते हो कि यदी कोई अपने पिता या माता से कहे कि जो कुछ तुझे मुझ से लाब पहुँच सकता था, वह परमेश्वर को भेंट चढ़ाई जा चुकी, तो वह अपने पिता का आदर ना करे, सो तुमने अप मुझ से दूर रहता है, और ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं, क्योंकि मनुष्यों की विधियों को धर्मोपदेश करके सिखाते हैं, और उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा, सुनो और समझो, जो मुह में जाता है, वह मनुष्य को अशुध नहीं करता, प उसने उत्तर दिया, हर पौधा, जो मेरे स्वर्गी पिता ने नहीं लगाया, उखाड़ा जाएगा, उनको जाने दो, वे अंधे मार्ग दिखाने वाले हैं, और अंधा, यदि अंधे को मार्ग दिखाए, तो दोनों गढ़े में गिर पड़ेंगे, यह सुनकर पत्रस ने उससे कहा, यह द्रश्टांत हमें समझा दे, उसने कहा, क्या तुम भी अब तक ना समझ हो, क्या नहीं समझते, कि जो कुछ मुह में जाता, वे पेत में पड़ता है, और संदास में निकल जाता है, पर जो कुछ मुह से निकलता है, वे मन से निकलता है, और वही मनुष को अ इंदा मन ही से निकलती हैं, यही हैं जो मनश को अशुध करती हैं, परंतु हात बिना धोए भोजन करना मनश को अशुध नहीं करता। उत्तर ना दिया, और उसके चलों ने आकर उससे बिन्ती कर कहा, इसे विधा कर, क्योंकि वे हमारे पीछे चिलाती आती है, उसने उत्तर दिया, कि इस्राइल के घरानी की खोई हुई भेडों को छोड़ मैं किसी के पास नहीं भेजा गया, पर वे आई और उससे प्रणाम करक हे प्रभू, मेरी सहायता कर, उसने उत्तर दिया, कि लड़कों की रोटी लेकर, कुत्तों के आगे डालना अच्छा नहीं, उसने कहा, सत्य है प्रभू, पर कुत्ते भी वे चूरचार खाते हैं, जो उनके स्वामियों की मेज से गिरते हैं, इस पर इशुने उसको उत्तर देकर कहा, कि हे स्तरी, तेरा विश्वास बड़ा है, जैसा तू चाहती है, तेरे लिए वैसा ही हो, और उसकी बेटी, उसी घड़ी से चंगी हो गई, येश्यु वहां से चलकर, गलील की जील के पास आया, और पहाड पर चड़कर वहां बैठ गया, और भीड पर भीड लं लंगलों, अंधों, गुंगों, टुंडों, और बहुत औरों को लेकर उसके पास आये, और उन्हें उसके पाउं पर डाल दिया, और उसने उन्हें चंगा किया, सो जब लोगों ने देखा कि गुंगे बोलते और टुंडे चंगे होते, और लंगले चलते और अंधे देख और उनके पास कुछ खाने को नहीं, और मैं उन्हें भूका विदा करना नहीं चाहता, कहीं ऐसा ना हो कि मार्ग में ठक कर रह जाएं। और उन साथ रोटियों और मश्लियों को ले धन्यवात करके तोड़ा और अपने चेलों को देता गया और चेले लोगों को। और फरीसियों और सदूक्यों ने पास आकर उससे परखने के लिए उससे कहा कि हमें आकाश का कोई चिन दिखा। उसने उनको उत्तर दिया कि सांज को तुम कहते हो कि खुला रहेगा क्योंकि आकाश लाल है और भोर को कहते हो कि आज आंधी आएगी क्योंकि आकाश लाल और धुमला है। तुम आकाश का लक्षण देखकर भेद बता सकते हो पर समयों के चिनों का भेद नहीं बता सकते। इस युक के बुरे और वेविचारी लोग चिन ढुडते हैं पर यूनुस के चिन को छोड़ कोई और चिन उन्हें न दिया जाएगा और वै उन्हें छोड़कर चला और चेले पार जाते समय रोटी लेना भूल गए थे। इशु ने उनसे कहा देखो फरीसियों और सदूकियों के खमीर से चौकस रहना। वे आपस में विचार करन लगे कि हम तो रोटी नहीं लाए। यह जानकर इशु ने उनसे कहा हे अल्प विश्वासियों तुम आपस कि कितनी टोकरियां उठाई थी और ना उन चार हजार की साथ रोटी और ना यह कि कितने टोकरे उठाई थे। तुम क्यों नहीं समझते कि मैंने तुम से रोटियों के विश्य में नहीं कहा फरीसियों और सदूकियों के खमीर से चौकस रहना। तब उनकी समझ में आया कि उसने रोटी के खमीर से नहीं, पर फरीसियों और सदूकियों की शिक्षा से चौकस रहने को कहा था। इश्यू कैसरिया फिलिप्पी के देश में आकर अपने चेलों से पूछने लगा कि लोग मनुश के पुत्र को क्या कहते हैं। उन्होंने कहा कितने तो युहनना बप्तिस्मा देने वाला कहते हैं, और कितने एलिया, और कितने यर्मिया या भष्डप्ताओं में से कोई एक कहते हैं। उसने उनसे कहा परंतु तुम मुझे क्या कहते हो। शमौन पत्रस ने उत्तर दिया कि तू जीवते परमेश्वर का पुत्र मसी है। ईशु ने उसको उत्तर दिया कि हे शमौन योना के पुत्र तू धन्य है क्योंकि मास और लोहु ने नहीं परंतु मेरे पिता ने जो स्वर कलीसिया बनाऊंगा, और अधोलोग के फाटक उस पर प्रबलना होंगे, मैं तुझे स्वर्ग के राज की कुंजिया दूंगा, और जो कुछ तू प्रत्वी पर बांधेगा, वह स्वर्ग में बंधेगा, और जो कुछ तू प्रत्वी पर खोलेगा, वह स्वर्ग में तब उसने चेलों को चिताया कि किसी से न कहना कि मैं मसी हूँ। उस समय से ईश्यू अपने चेलों को बताने लगा कि मुझे अवश्य है कि यरुशलेम को जाऊं और पुरनियों और महायाजकों और शास्त्रियों के हाथ से बहुत दुखठाऊं और मार डाला जाऊं और कीसर उसने फिरकर पत्रस से कहा, हे शेतान, मेरे सामने से दूर हो, तू मेरे लिए ठोकर का कारण है, क्योंकि तू परमेश्वर की बाते नहीं, पर मनुश्यों की बातों पर मन लगाता है। तब ईश्यों ने अपने चेलों से कहा, यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे, तो अपने आपका इनकार करे, और अपना क्रूस उठाए, और मेरे पीछे हो ले, क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे, वह उसे खोएगा, और जो कोई मेरे लिए अपना प्राण वह उसे पाएगा। या मनुष सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्रान की हानी उठाए तो उसे क्या लाभ होगा। या मनुष अपने प्रान के बदले में क्या देगा। उसके राज में आते हुए न देख लेंगे, तब तक मृत्यू का स्वाद कभी न चखेंगे। बाते करते हुए उन्हें दिखाई दिये, इस पर पत्रस्त ने ईश्यू से कहा, हे प्रभु, हमारा यहां रहना अच्छा है, इच्छा हो तो यहां तीन मंडप बनाओ, एक तेरे लिए, एक मूसा के लिए, और एक एलिहा के लिए। वह बोली रहा था कि देखो एक उजले बादल ने उन्हें च्छा लिया, और देखो उस बादल में से यह शब्द निकला, कि यह मेरा प्रिय पुत्र है, जिससे मैं प्रसन हूँ, इसकी सुनो। चेले यह सुनकर मुह के बल गिर गए, और अत्यंत डर गए, ईशु ने पास आकर उन्हें च्छुआ, और कहा उठो, डरो मत, तब उन्होंने अपनी आखें उठा कर ईशु को छोड़, और किसी को न देखा। कि एलिया का पहले आना वश्य है, उसने उत्तर दिया कि एलिया तो आएगा, और सब कुछ शुधारेगा, परंतु मैं तुमसे कहता हूँ कि एलिया आ चुका, और उन्होंने उसे नहीं पहचाना, परंतु जैसा चाहा, वैसा ही उसके साथ किया, इसी रीती से मनुष का कर कहने लगा, हे प्रभू, मेरे पुत्र पर दिया कर, क्योंकि उसको मिर्गी आती है, और वे बहुत दुख उठाता है, और बार-बार आग में और बार-बार पानी में गिर पड़ता है, और मैं उसको तेले चेलों के पास लाया था, पर वे उससे अच्छा नहीं कर सके, तब ईशु ने उसे घुड़का और दुष्टातना उसमें से निकला, और लड़का उसी घड़ी अच्छा हो गया, तब चेलों ने एकांत में ईशु के पास आकर कहा, हम इसे क्यों नहीं निकाल सके, उसने उनसे कहा, अपने विश्वास की घटी के कारण, क्योंकि मैं यदि तुमारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी हो, तो इस पहार से कह सकोगे, कि यहां से सरक कर वहां चला जा, तो वह चला जाएगा, और कोई बात तुमारे लिए अन्होनी नहोगी, जब वे गलील में थे, तो इशु ने उनसे कहा, मनुश का पुत्र मनुश्य के हाथ में पकड़वाया जाएगा, और वे उससे मान डालेंगे, और वे तीसरे दिन जी उठेगा, इस पर वे बहुत उदास हुए, जब वे कफन नहों में पहुचे, तो मंदिर के लिए कर लेने वालों ने पत्रस के पास आकर पूछा, कि क्या तुमारा गुरु मंदिर क कर नहीं देता? उसने कहा हाँ देता तो है, पर वे घर में आया, तो इशुने उसके पूछने से पहले उससे कहा, हे शमौन, तू क्या समस्ता है? प्रत्वी के राजा महसूल या कर किन से लेते हैं? अपने पुत्रों से या परायों से? पत्रस ने उनसे कहा परायों से. के किनारे जाकर बंसी डाल और जो मचली पहले निकले उसे ले तो तुझे उसका मूँ खोलने पर एक सिक्का मिलेगा उसी को लेकर मेरे और अपने बदले उन्हें दे देना मत्ती रचित सु समचार अठारवा अध्याए उसी घड़ी चेले इशु के पास आकर पूशन लगे कि स्वर्क के राज में बड़ा कौन है इस पर उसने एक बालक को पास बुला कर उनके बीच में ख़़ा किया और कहा मैं तुम से सच कहता हूँ यदि तुम न फिरो और बालकों के समान न बनो तो स्वर्क के राज में प्रवेश करने नहीं पाओगे जो कोई अपने आपको इस बालक के समान छोटा करेगा वह स्वर्क के राज में बड़ा होगा और जो कोई मेरे नाम से एक ऐसे बालक को ग्रहन करता है वह मुझे ग्रहन करता है पर जो कोई इन छोटों में से जो मुझ पर विश्वास करते हैं एक को भी ठोकर खिलाए उसक लिए भला होता कि बड़ी चकी का पाट उसके गले में लटकाया जाता और वे गहरे समुद्र में डुबाया जाता। ठोकरों के कारण संसार पर हाए। ठोकरों का लगना अवश्य है पर हाए उस मनुष पर जिसके द्वारा ठोकर लगती है। यदि तेरा हाथ या तेरा पाउं तुझे ठोकर खिलाए तो काट कर फेंक दे। तुंडा या लंगला होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो हाथ या दो पाउं रहते हुए तु अनंत आग में डाला जाए। और यदि तेरी आँख तुझे ठोकर ख में डाला जाए। देखो तुम इन छोटों में से किसी को तुझ न जानना क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि स्वर्ग में उनके दूत मेरे स्वर्गी पिता का मुह सदा देखते हैं। तुम क्या समझते हो यदि किसी मनुष की सो भेड़े हो और उन में से एक भटक जाए तो क्या निन्नानवे को छोड़कर और पहाणों पर जाकर उस भटकी हुई को नढूनेगा। और यदि ऐसा हो कि उसे पाए तो मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वह उस निन्नानवे भेड़ों के लिए जो भटकी नहीं थी इतना आनन नहीं करेगा जितना कि इस भेड़ के ल जा और अकेले में बाचित करके उसे समझा यदि ऐस तेरी सुने तो तूने अपने भाइ को पा लिया और यदि ऐस न सुने तो और एक दो जन को अपने साथ ले जा कि हर एक बात दो या तीन गवहों के मुh से ठहराई जाए यदि ऐस उनकी भी ना माने तो कलिसिया से कह द परंत यदि वे कलिस्या की भिना बाने तो तू उसे अन्य जाती और महसूल लेने वाले के ऐसा जान। जो स्वर्ग में हैं उनके लिए हो जाएगी क्योंकि जहां दो या तीन मेरे नाम पर इखटे होते हैं वहां मैं उनके बीच में होता हूँ। जिसने अपने दासों से लेखा लेना चाहा। जब वे लेखा लेने लगा तो एक जन उसके सामने लाया गया जो दस हजार तोड़े धरता था। जबकि चुकाने को उसके पास कुछ न था तो उसके स्वामी ने कहा कि यह है और इसकी पत्नी और लड़के बाले और जो कुछ इसका है सब बेचा जाए और वह करज चुका दिया जाए। इस पर उस दास ने गिरकर उसे प्रणाम किया और कहा हे स्वामी धीरस धर मैं सब कुछ भर दूँगा। तब उस दास के स्वामी ने तरस खाकर उसे छोड़ दिया और उसका धार क्षमा किया। परंतु जब वैदास बाहर निकला तो उसके संगी दासों में से एक उसको मिला जो उसके सो दिनार धारता था। उसने उससे पकड़ कर उसका गला घोटा और कहा जो कुछ तू धारता है भर दे। इस पर उसका संगी दास गिरकर उससे बिंती करने लगा कि धीरस धर मैं भर दूँगा। उसने नमाना परंतु जाकर उससे बंदी ग्रह में डाव दिया कि जब तक करज को भर न दे तब तक वही रहे। उसके संगी दास यह जो हुआ था देखकर बहुत उदास हुए और जाकर अपने स्वामी को पूरा हाल बता दिया। तब उसके स्वामी ने उसको बुला कर उससे कहा हे दुष्ट दास तूने जो मुझसे बिंती की तो मैंने तो तेरा वह पूरा करक्षमा किया। सो जैसा मैंने तुझ पर दया की वैसे ही क्या तुझे भी अपने संगी दास पर दया करना नहीं चाहिए था। और उसके स्वामी ने क्रोध में आकर उससे दन देने वालों के हाथ में सौप दिया। कि जब तक वैस सब करजा भर न दे तब तक उनके हाथ में रहे। इसी परकार यदि तुम में से हर एक अपने भाई को मन से क्षमा न करेगा। तो मेरा पिता जो स्वर्ग में हैं तु तुम से भी वैसा ही करेगा। मत्ती रचित सू समचार उननीस माध्याए। जब ईशु ये बातें कह चुका तो गलील से चला गिया और यहुदिया के देश में यर्दन के पार आया और बड़ी भीड उसके पीछे होली और उसने उन्हें वहां चंगा किया। तब फरीसी उसकी परिक्षा करने के लिए पास आकर कहन लगे क्या हरेक कारण से अपनी पत्नी को त्यागना उचित है। उसने उत्तर दिया क्या तुमने नहीं पढ़ा कि जिसने उन्हें बनाया उसने आरम से नर और नारी बना कर कहा कि इस कारण मनुष अपने माता पिता से अलग होक अपनी पत्नी के साथ रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे। सो वे अब दो नहीं परंतु एक तन हैं। इसलिए जिसे परमेशन ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग ना करे। और मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कोई वेविचार को छोड़ और किसी कारण से अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से ब्याह करे, वे वेविचार करता है। और जो उस छोड़ी हुई से ब्याह करे, वे भी वेविचार करता है। चेलों ने उससे कहा, यदि पुरुष का स्त्री के साथ ऐसा संबंध है, तो ब्याह करना अच्छा नहीं, उसने उनसे कहा, सब यह वचन ग्रहन नहीं कर सकते, केवल वे जिनको यह दान दिया गया है, क्योंकि कुछ नपुनसक ऐसे हैं, जो माता के गर्भी से ऐसे जन में, औ और कुछ नपुनसक ऐसे हैं, जिन्होंने स्वर्ग के राज के लिए अपने आपको नपुनसक बनाया है, जो इसको ग्रहन कर सकता है, वे ग्रहन करें, तब लोग बालकों को उसके पास लाए, कि वे उन पर हात रखे और प्रार्थना करें, पर चेलों ने उन्हें डाटा, इशु ने कहा, बालकों को मेरे पास आने दो, और उन्हें मना न करो, क्योंकि स्वर्ग का राज ऐसों ही का है, और वे उन पर हात रखकर वहां से चला गया, और देखो एक मनुष ने पास आकर उससे कहा, हे ग्रु, मैं कौन सा भला काम करूं कि अनंत जीवन पाऊं, उसने उससे कहा, तु मुझसे भलाई के विश्य में क्यों पूसता है, भला तो एक ही है, पर यदि तु जीवन में प्रवेश करना चाहता है, तो आग्याओं को माना कर, उसने उससे कहा, कौन सी आग्याएं, यिशु ने कहा, यह की हत्या ना करना, व्यविचार ना करना, चोरी जूटी गवाही ना देना, अपने पिता और अपनी माता का आदर करना, और अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रखना, उस जवान ने उससे कहा, इन सब को तो मैंने माना है, अब मुझ में किस बात की घटी है, यिशु ने उससे कहा, यदि तु सिद्ध होना चाहता है, तो जा, अपना माल बेच कर कंगालों को दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले, परंतु वह जवान, यह बात सुन उदास होकर चला गया, क्योंकि वह बहुत धनी था, तब इशु ने अपने चेलों से कहा, मैं तुम से सच कहता हूं, कि धन धन्वान का स्वर्ग के राज में प्रवेश करना का धिन है, फिर तुम से कहता हूं, कि परमेश्वर के राज में धन्वान के प्रवेश करने से, उट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है, यह सुनकर चिलों ने बहुत चकित होकर कहा, फिर किसका उधार हो सकता है, इस पर पत्रस ने उससे कहा, कि देख, हम तो सब कुछ छोड़के तेरे पीछे हो लिये हैं, तो हमें क्या मिलेगा? इशु ने उनसे कहा, मैं तुम से सच कहता हूँ, कि नई उत्पत्ती से जब मनुश का पुत्र अपनी महिमा के सिहासन पर बैठेगा, तो तुम भी जो मेरे पीछे हो लिये हो, बारह सिहासनों पर बैठकर इस्राइल के बारह गोत्रों का न्याय करोगे, और जिस किसी ने घरों या भाईयों या बहनों या पिता या माता या लड़के बालों या खेतों को मेरे नाम के लिए छोड़ दिया है, उसको सौ गुना मिलेगा, और वह अनंत जीवन का अधिकारी होगा, परंतु भुतेरे जो पहले हैं पिछले होंगे, और जो पिछले हैं पहले होंगे, मत्ती रचित सुसमचार वीस्वा अध्याए, स्वर्ग का राज्य किसी ग्रहस्त के समान है, जो सवेरे निकला कि अपने दाख की बारी में मजदुरों को लगाए, और उसने मजदुरों से एक दिना रोज पर ठहरा कर उन्हें अपने दाख की बारी में भेजा, फिर पहर एक दिन चढ़े निकल कर, और औरों को बाजार में बेकार ख़़े देखकर, उनसे कहा, तुम भी दाख की बारी में जाओ, और जो कुछ ठीक है, तुम्हें दूंगा, सुवे भी गए, फिर उसने दूसरे और तीसरे पहर के निकट निकल कर वैसा ही किया और एक घंटा दिन रहे, फिर निकल कर औरों को खड़े पाया, और उनसे कहा, तुम क्यों यहां दिन भर बेकार ख़़े रहे, उन्होंने उससे कहा, इसलिए कि किसी ने हमें मजदूरी पर नहीं लगाया, उसने उनसे कहा, तुम भी दाख की बारी में जाओ, सांज को जो घंटा भर दिन रहे लगाये गए थे, तो उन्हें एक एक दिनार मिला, जो पहले आए, उन्होंने यह समझा कि हमें अधिक मिलेगा, परंतु उन्हें भी एक ही एक दिनार मिला, जब मिला तुवे ग्रहस्त पर कुड़कुडा के कहने लगे, कि इन पिछलों ने एक ही घंटा काम किया, और तुने उन्हें हमारे बराबर कर दिया, जिन्होंने दिन भर का भार उठाया और घाम सहा, उसने उन में से एक को उतर दिया, कि हे मित्र, मैं तुझ से कुछ अन्याय नहीं करता, क्या तुने मुझ से एक दिनार ना ठहराया, जो तेरा है उठा ले, और चला जा, मेरी इच्छा यह है कि जितना तुझे उतना ही इस पिछले को भी दूँ, क्या उचित नहीं कि मैं अपने माल से जो चाहूं सो करूँ, क्या तु मेरे भले होने के कारण बुरी द्रश्ची से देखता है, इसी रीती से जो पिछले हैं, वे पहले होंगे, और जो पह यरुशलिम को जाते हैं, और मनुश का पुत्र महायाजकों और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा, और वे उसको घात के योगे ठहराएंगे, और उसको अन्न जातियों के हाथ सौपेंगे, कि वे उसे ठठों में उड़ाएं, और कोडे मानें, और कुरूस पर चढ़ाएं, और वे तीसरे दिन जिलाए जाएगा, तब जब दिके पुत्रों की माता ने अपने पुत्र के साथ उसके पास आकर प्रणाम किया, और उससे कुछ मांगने लगी, उसने उससे कहा, तू क्या चाहती है, वे उससे बोली, यह कहे, कि मेरी ये दो पुत्र, तेर अपने राज में एक तेरे दाहिने और एक तेरे बाएं बैठें, इश्व ने उत्तर दिया, तुम नहीं जानते की क्या मांगते हो, जो कटोरा मैं पीने पर हूँ, क्या तुम पी सकते हो, उन्होंने उससे कहा, पी सकते हैं, उसने उनसे कहा, तुम मेरा कटोरा तो पियोग पर अपने दाहिने बाएं किसी को बिठाना मेरा काम नहीं पर जिन के लिए मेरे पिता की ओर से तयार किया गया उन्हीं के लिए है। वह तुमारा सेवक बने और जो तुम्हे प्रधान होना चाहे वह तुमारा दास बने। जैसे कि मनुष का पुत्र वह इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए। परंतु इसलिए आया कि आप सेवा टहल करे और भहुतों की छुड़ोती के लिए अपने प्राण दे। पुकार कर कहने लगे कि हे प्रभु दावुत के संतान हम पर दया कर। लोगों ने उन्हें डाटा कि चुप रहें पर वे और भी चिल्ला कर बोले हे प्रभु दावुत के संतान हम पर दया कर। तब इशु ने खड़े होकर उन्हें बुलाया और कहा तुम क्या चाहते हो क कि मैं तुम्हारे लिए करूँ, उन्होंने उससे कहा, हे प्रभु, यह कि हमारी आँखें खुल जाएं। ईश्यू ने तरस खाकर उनकी आँखें चुईं और वे तुरंथ देखने लगे और उसके पीछे खो लिए। और उसके साथ बच्चा तुम्हें मिलेगा, उन्हें खोल कर मेरे पास लियाओ। यदि तुमसे कोई कुछ कहे, तो कहो कि प्रभु को इनका प्रयोजन है, तब वे तुरंथ उन्हें भेजदेगा। यह इसलिए हुआ कि जो वच्चन भईश दख्ता के द्वारा कहा गया था वे पूरा हो, कि सियोन की बेटी से कहो, देख तेरा राजा तेरे पास आता है, वे नम्र है और गधे पर बैठा है, बरन लादू के बच्चे पर, चलोने जाकर जैसा इशु ने उनसे कहा था, वैसा ही किया, और गधी और बच्चे को लाकर उन पर अपने कपले डाले, और वे उन पर बैठ किया, और बहुतेरे लोगों ने अपने कपले मार्ग में बिच्चाए, और और लोगों ने पेडों से डालियां काट कर मार्ग में बिच्चाएं, और जो भीड आगे-आगे जाती, और पीछे-पीछे चली आती थी, पुकार-पुकार कर कहती थी, कि प्रभूत के संतान को होशाना, धन्य है वह जो प्रभू के नाम से आता है, आकाश में होशाना, जब उसने यरुशले में प्रवेश किया, तो सारे नगर में हलचल मच गई, और लोग कहन लगे, यह कौन है, लोगों ने कहा, यह गलील के नासरत का भविश्य द्वक्ता इश इशु ने परमेश्वर के मंदिर में जाकर उन सब को जो मंदिर में लेन देन कर रहे थे निकाल दिया, और सर्राफों के प्योहे और कबूत्रों के बेचने वालों की चौकियां उलट दी, और उन से कहा, लिखा है कि मेरा घर प्रार्थना का घर कहलाएगा, परंतु तुम उसे डाकों की खो बनाते हो, और अंधे और लंगडे मंदिर में उसके पास आए, और उसने उन्हें चंगा किया, परंतु जब महयाजकों और शास्त्रियों ने इन अद्भुत कामों को जो उसने किये, और लड़कों को मंदिर में दाउत के संतान को होशाना पुकारते हु और दूथ पीते बच्चों के मुह से तूने स्तुती सिद्ध कराई, तब वे उन्हें छोड़कर नगर के बाहर बैतनिहा को गया और वहां रात बिताई, भोर को जब वे नगर को लोट रहा था तो उसे भूक लगी, और अंजीर का एक पेड सड़क की किनारे देखकर वे उसके पास गया, और पत्नों को छोड उसमें और कुछ न पाकर उससे कहा, अब से तुझ में फिर कभी फल न लगे, और अंजीर का पेड तुरंथ सूख गया, यह देखकर चेलों ने अच्चमभा किया और कहा, यह अंजीर का पेड क्यों कर तुरंथ सूख गया, यिशु ने उनको उत्तर दिया, कि मैं तुम से सच कहता हूँ, यदि तुम विश्वास रखो और संदेह न करो, तो ना केवल यह करोगे, जो इस अंजीर के पेड से किया गया, प्रेंथ यदि इस पहाड से भी कहोगे, कि उखड जा और समुद में जा पड़, तो यह हो जाएगा, और जो कुछ तुम प्रात्ना में विश्वास से मागोगे, वे सब तुम को मिलेगा, वे मंदिर में जाकर उबदेश कर रहा था, कि महायाजुकों और लोगों के पुरिणियों ने उसके पास आकर पूछा, तु यह काम किस के अधिकार से करता है, और तुझे यह अधिकार किस ने दिया है, इश्व ने उनको उत्तर दिया, कि मैं भी तुम से एक बात पूछता हूँ, यदि वे मुझे बताओगे, तो मैं भी तुमें बताओंगा, कि यह काम किस अधिकार से करता हूँ, यहन्ना का बप्तिस्मा कहां से था, स्वर्की और से, या मनुश्यों की और हुर्से था, तब वे आपस में विववाद करके कहने लगे, कि यदि हम कहें स्वर्की और से, तो वे हमसे कहेगा, फिर तुम ने उसकी प्रतीति क्यों नगी, और यदि कहें मनुश्यों की और से, तो हमें भीड का डर है, क्योंकि वे सब यहन्ना को भविश्य द्वक्ता उसने भी उनसे कहा, तो मैं भी तुमें नहीं बताता कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ, तुम क्या समझते हो, किसी मनुश्च के दो पुत्र थे, उसने पहले के पास जाकर कहा, है पुत्र, आज दाख की बारी में काम कर, उसने उत्तर दिया, मैं नहीं जाओंगा, परन् इसरे के पास जाकर ऐसा ही कहा, उसने उत्तर दिया, जी हाँ जाता हूँ, पर अंतु नहीं गया। इन दोनों में से किसने पिता की इच्छा पूरी की। उन्होंने कहा पहले ने। यिशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि महसूल लेने वाले और वेश्या तुम से पहले परमिश्य के राज में प्रवेश करते हैं, क्योंकि युहन्ना धर्म के मार्क से तुम्हारे पास आया, और तुमने उसकी प्रतीती न की, पर महसूल लेने वालों और वेश्याओं ने उसकी प्रतीती की, और तुम यह देखकर पीछे भी न पस्ताए कि उसकी प्र परिश्टान सुनो, एक ग्रहस्त था जिसने दाक की बारी लगाई, और उसके चारों और बाड़ा बांधा, और उसमें रस का कुंड खोदा, और गुम्मट बनाया, और किसानों को उसका ठीका देकर परदेश चला गया, जब फल का समय निकट आया, तो उसने अपने दासो को उसका फल लेने के लिए किसानों के पास भेजा, पर किसानों ने उसके दासों को पकड़के किसी को पीटा, और किसी को माल डाला, और किसी को पत्थरवा किया, फिर उसने और दासों को भेजा, जो पहलों से अधिक थे, और उन्हों ने उनसे भी वैसा ही किया, अंत में उसने अपने पुत्र को उनके पास यह कहकर भेजा, कि वे मेरे पुत्र का आदर करेंगे। परंतु किसानों ने पुत्र को देखकर आपस में कहा, यह तो वारिस है, आओ, उसे मार डालें और उसकी मिरास ले लें, और उन्होंने उसे पकड़ा और दाक की बारी के बाहर निक और दाक की बारी का ठीका और किसानों को देगा, जो समय पर उसे फल दिया करेंगे। यिशु ने उनसे कहा, क्या तुमने कभी पवित्र शास्त्र में ये नहीं पढ़ा, कि जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था, वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया। यह प्रभू की और से हुआ और हमारे देखने में अद्भुत है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि परमेश्वर का राज तुमसे ले लिया जाएगा, और ऐसी जाती को जो उसका फल लाए दिया जाएगा, जो इस पत्थर पर गिरेगा, वह चकनाच्शूर हो जाएगा, और जिस पर वह गिरेगा, उसको पीस डालेगा। महायाजक और फरीसी उसके द्रश्टान्तों को सुनकर समझ गए, कि वह हमारे विश्य में कहता है, और उन्होंने उसे पकड़ना चाहा, परंतु लोगों से डर गए, क्योंकि वह उससे भविश्य द्वक्ता जानते थे। मत्ती रचित सुसमचार बाईस्वाध्याए। इस पर ईश्यू फिर उनसे द्रश्टान्तों में कहने लगा, स्वर्क का राज उस राजा के समान है, जिसने अपने पुत्र का ब्याह किया, और उसने अपने दासों को भेजा कि नेवता हारियों को ब्याह के भोज में बुल और पले हुए पश्यू मारे गए हैं, और सब कुछ तयार है, ब्याह के भोज में आओ, परंतु वे बेपरवाई करके चल दिये, कोई अपने खेत को, कोई अपने विववार को, और उने जो बच रहे थे, उसके दासों को पकड़ कर उनका अनादर किया और मार डाला, ब्याह का भोज तयार है, परंतु नेवताहरी योगी नहीं ठहरे, इसलिए चराहों में जाओ, और जितने लोग तुम्हें मिले, सब को ब्याह के भोज में बुला लाओ, सो उन दासों ने सलकों पर जाकर, क्या बुरे, क्या भले, जितने मिले, सब को इखटे किया, और ब् ब्याह का भस्त्र नहीं पहिने था, उसने उससे पूछा, हे मित्र, तु ब्याह का भस्त्र पहिने बिना, यहां क्यों आ गिया, उसका मुह बंध हो गिया, तब राजा ने सेवकों से कहा, इसके हाथ पाउं बांध कर, उसे बाहर अंध्यारे में डाल दो, वहां रोना और दात पीसना होगा, क्योंकि बुलाए हुए तो बहुत परंतु चुने हुए थोड़े हैं, तब फरीशियों ने जाकर आपस में विचार किया, कि उसको किस प्रकार बातों में फसाएं, सो उन्होंने अपने चेलों को हिरोधियों के साथ उसके पास यह कहने को भेजा, कि हे बता, तु क्या समझता है, कैसर को कर देना उचित है की नहीं? यिशु ने उनकी दुष्टता जान कर कहा, हे कप्टियों, मुझे क्यों परकते हो, करका सिक्का मुझे दिखाओ, तब वे उसके पास एक दिनार ले आए, उसने उनसे कहा, यह मूर्ती और नाम किस का है? उन् परमेश्वर का है, वे परमेश्वर को दो. यह सुनकर उन्होंने अचम्भा किया, और उसे छोड़ कर चले गए. उसी दिन सदू की जो कहते हैं, कि मरे हुऊं का पुनुरुथान है ही नहीं, उसके पास आये और उससे पूछा, कि हे गुरु मूसा ने कहा था, कि यदि पत्नी को ब्याह करके अपने भाई के लिए वंश उत्पन करे. अब हमारे यहां सात भाई थे. पहला ब्याह करके मर गया और संतान न होने के कारण अपनी पत्नी को अपने भाई के लिए छोड़ गया. इसी प्रकार दूसरे और तीसरे ने भी किया, और सातों तक यही सब के बाद वहस्त्री भी मर गई, सो जी उठने पर वह उन सातों में से किस की पत्नी होगी, क्योंकि वह सब की पत्नी हो चुकी थी। जी उठने के विश्य में, क्या तुमने यह वचन नहीं पड़ा, जो परमेश्वने तुमसे कहा, कि मैं इब्राहिम का परमेश्वर और इसहाग का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर हूँ, वह तो मरे हुऊं का नहीं, परन्तु जीवतों का परमेश्वर है, यह सुन हे गुरू, व्यवस्था में कौन सी आग्या बड़ी है? उसने उससे कहा, तू परमेश्वर अपने प्रभू से, अपने सारे मन और अपने सारे प्रान और अपनी सारी बुद्धी के साथ प्रेम रख. बड़ी और मुख्य आग्या तो यही है, और उसी के समान यह दूसरी भ पूछा, कि मसी के विश्य में तुम क्या समस्ते हो? वे किसका संतान है? उन्होंने उससे कहा, दाओद का. उसने उनसे पूछा, तो दाओद आत्मा में होकर उसे प्रभू क्यों कहता है? कि प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा, मेरे दाहिने बैठ, जब तक कि मैं तेरे बैर परन्तु उस दिन से किसी को फिर उससे कुछ पूछने का हियाव न हुआ। ऐसे भारी बोच को जिनको उठाना कठिन है बांध कर उन्हें मनुष्यों के कंधों पर रखते हैं। परन्तु आप उन्हें अपनी उंगली से भी सरकाना नहीं चायते। परन्तु तुम रभी न कहलाना क्योंकि तुम्हारा एक ही गुरु है और तुम सब भाई हो। और प्रत्वी पर किसी को अपना पिता न कहना क्योंकि तुम्हारा एक ही पिता है जो स्वर्ग में हैं। और स्वामी भी न कहलाना क्योंकि तुम्हारा एक ही स्वामी है अर्थात मसी। जो तुम में बड़ा हो वह तुमारा सेवत बने। जो कोई अपने आपको बड़ा बनाएगा वह छोटा किया जाएगा। और जो कोई अपने आपको छोटा बनाएगा, वे बढ़ा किया जाएगा। हे कप्टी शास्त्रियों और फरीसियों, तुम पर हाए, तुम मनुष्यों के विरोध में स्वर के राज का द्वार बंद करते हो, न तो आप ही उसमें प्रवेश करते हो, और न उसमें प्रवेश करने वालों को प्रवेश करने देते हो। नारकी बना देते हो, हे अंधे अगो, तुम पर हाए, जो कहते हो कि यदि कोई मंदिर की शपत खाए तो कुछ नहीं, परंतु यदि कोई मंदिर के सोने की सौगंध खाए, तो उससे बंध जाएगा, हे मूर्खो और अंधो, कौन बड़ा है, सोना या वह मंदिर, जिससे सोन पवित्र होता है, फिर कहते हो कि यदि कोई वेदी की शपत खाए, तो कुछ नहीं, परंतु जो भेट उस पर है, यदि कोई उसकी शपत खाए, तो बंध जाएगा, हे अंधो, कौन बड़ा है, भेट या वेदी, जिससे भेट पवित्र होता है, इसलिए जो भेदी की शप वह उसकी और जो कुछ उस पर है उसकी भी शपत खाता है। तुमने विवस्ता की गंभीर बातों को अर्थात न्याएं और दया और विश्वास को छोड़ दिया है। चाहिए था कि इन्हें भी करते रहते और उन्हें भी न छोड़ते। हे अंध्यग्वो तुम मच्छड को तो छान डालते हो परंतु उट को निगल जाते हो। हे कप्टी शास्त्रियो और फरीसियो तुम पर हाए। तुम कटोरे और थाली को उपर उपर से तो मांजते हो परंतु वे भीतर अंधेर असयम से भरे हुए हैं। हे अंधे फरीसि पहले कटोरे और थाली को भीतर से मांज कि वे बाहर से भी स्वच्छ हो। हे कप्टी शास्त्रियो और फरीसियो तुम पर हाए। तुम चूना फिरी हुई कबरों के समान हो जो उपर से तो सुन्दर दिखाई देती हैं परंतु भीतर मुर्दों की हड्डियों और सब प्रकार की मलिंता से भरी हैं। इसी रीती से तुम भी उपर से मनुष्यों को धर्मी दिखाई देते हो परंतु भीतर कपट और अधर्म से भरे हुए हो। हे कप्टी शास्त्रियो और फरीसियो तुम पर हाए। तुम भविश्दवक्ताओं की कबरें सवारते और धर्मियों की कबरें बनाते हो। और कहत इससे तो तुम अपने पर आप ही गवाही देते हो, कि तुम भविश्दक्ताओं के घातों को के संतान हो, सो तुम अपने बाप दादों के पाप का घड़ा भर दो, हे सापो, हे करेतों के बच्चो, तुम नरक के दंड से क्यो कर बचोगे? इसलिए देखो, मैं तुम्हारे पास भविश्दक्ताओं और बुधिमानों और शास्त्रियों को भेजता हूँ, और तुम उनमें से कितनों को मार डालोगे, और क्रूस पर चढ़ाओगे, और कितनों को अपनी सभाओं में कोडे मारोगे, और एक नगर से दूसरे नगर में खदेरते फिरोगे, जिससे धर्मी हाबिल से लेकर बिरिक्या के पुत्र जकरिया तक, जिसे तुमने मंदिर और बेदी के बीच में मार डाला था, जितने धर्मियों का लोहु प्रत्विपर बहाया गया है, वे सब तुम्हारे सिर पर पड़ेगा, मैं तुमसे सच कहता हू ये सब बाते इस समय के लोगों पर आ पड़ेंगी, हे यरुशलेम, हे यरुशलेम, तु जो भविश्दक्ताओं को मार डालता है, और जो तेरे पास भेजे गए, उन्हें पत्थर वहा करता है, कितनी ही बार मैंने चाहा, कि जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने पं उजाल छोड़ा जाता है, क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ, कि अब से जब तक तुम ना कहोगे, कि धन्य है वह जो प्रभू के नाम से आता है, तब तक तुम मुझे फिर कभी न देखोगे। तुम से सच कहता हूँ, यहाँ पत्थर पर पत्थर भी न छुटेगा, जो ढ़ाया न जाएगा। और जब वह जैतून पहाड़ पर बैठा था, तो चेलों ने अलग उसके पास आकर कहा, हमसे कहे, कि ये बातें कब होंगी, और तेरे आने का, और जगत के अंद का क्या चि हूँ, और भहुतों को भरमाएंगे, तुम लडाईयों और लडाईयों की चर्चा सुनोगे, देखो, घबरा न जाना, क्योंकि इनका होना अवश्य है, परंतो उस समय अंत न होगा, क्योंकि जाती पर जाती, और राज्य पर राज्य चढ़ाई करेगा, और जगह जगह अ लेंगे, और मेरे नाम के कारण सब जातियों के लोग तुमसे बैर रखेंगे, तब भहुतेरे ठोकर खाएंगे, और एक दूसरे को पकड़वाएंगे, और एक दूसरे से बैर रखेंगे, और भहुत से जूटे भहिश्वक्ता उट खड़े होंगे, और भहुतों को भरमा और राज्य का यह सु समचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा, कि सब जातियों पर गवाही हो, तब अंत आ जाएगा। और जो खेत में हो, वे अपना कपडा लेने को पीछे न लोटे। उन दिनों में जो गर्भवती और दूध पिलाती होंगी, उनके लिए हाए हाए। और प्रार्तना किया करो, कि तुम्हें जाले में या सब्त के दिन भागना न पड़े, क्योंकि उस समय ऐसा भारी कलेश जैसा जगत के आरम से न अब तक हुआ और न कभी होगा। और यदी वे दिन घटाए न जाते, तो कोई प्राणी न बचता, परंतु चुने हुओ के कारण वे दिन घटाए जाएंगे। उस समय यदी कोई तुम से कहे कि देखो मसी यहाँ है या वहाँ है, तो प्रतीती न करना, क्योंकि जूटे मसी और जूटे भविश दक्ता उट खड़े होंगे, और बड़े चिन और अद्भुत काम दिखाएंगे, कि यदी हो सके, तो चुने हुओ को भी भरमा दें, देखो मैंने पहले से तुम से यह सब कुछ कह दिया है, इसलिए यदी वे तुम से कहें, देखो वे जंगल में हैं, तो बाहर न निकल जाना, देखो वे कोठ्रियों में हैं, तो प्रतीती न करना, क्योंकि जैसे बिजली पूर फिर निकल कर पश्चिम तक चमकती जाती है, वैसा ही मनुष के पुत्र का भी आना होगा, जहां लोथ हो, वहीं गिध इखटे होंगे उन दिनों के कलेश के बाद तुरंत सूर्य अंधियारा हो जाएगा, और चांद का प्रकाश जाता रहेगा, और तारे अकाश से गिर पड़ेंगे, और अकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी, तब मनुष के पुत्र का चिन अकाश में दिखाई देगा, और तब प्रत्व के सब कुलों के लोग च्छाती पीतेंगे, और मनुष के पुत्र को बड़ी सामर्थ और एश्वरे के साथ अकाश के बादनों पर आते देखेंगे, अंजीर के पेड से यह द्रश्टान सीखो, जब उसकी डाली कोमल हो जाती और पत्ते निकनने लगते हैं, तो तुम जान कहता हूँ, कि जब तक ये सब बातें पूरी ना हो लें, तब तक ये पीड़ी जाती न रहेगी, आकाश और प्रत्वी टल जाएंगे, परंतु मेरी बातें कभी न टलेंगी, उस दिन और उस घड़ी के विशय में कोई नहीं जानता, न स्वर्क के दूत, और न पुत्र, परंतु केवल पिता, जैसे नहु के दिन थे, वैसा ही मनुष के पुत्र का आना भी होगा, क्योंकि जैसे जल प्रले से पहले की दिनों में, जिस दिन तक की नहु चहाच पर न चड़ा, उस दिन तक लोग खाते पीते थे, और उनमें ब्याह शादी होती थी, और जब तक जल प्रले आकर उन सब को बहा न ले गया, तब तक उनको कुछ भी मालुम न पढ़ा, वैसे ही मनुष के पुत्र का आना भी होगा, उस समय दो जन खेत में होंगे, एक ले लिया जाएगा, और दूसरा छोड़ दिया जाएगा, दो स्त्रियां चक्की पीस्ती रहेंगी, ए वैदी घर का स्वामी जानता होता कि चोर किस पहर आएगा, तो जाकता रहता और अपने घर में सेंध लगने न देता, इसलिए तुम भी तयार रहो, क्योंकि जिस घड़ी के विश्य में तुम सोस्ते भी नहीं हो, उसी घड़ी मनुष का पुत्र आजाएगा, सो वह विश स्वामी आकर ऐसा ही करते पाए, मैं तुम से सच कहता हूँ, वह उसी अपनी सारी संपत्ति पर सरदार ठहराएगा, पर्यंति यदि वह दुष्ट दास सोचने लगे, कि मेरे स्वामी की आने में देर है, और अपने साथी दासों को पीटन लगे, और पियकणों के साथ जब वह उसकी बाठ न जोता हो, और ऐसी घड़ी की वह न जानता हो, और उसे भारी ताड़ना देकर उसका भाग कपटियों के साथ ठहराएगा, वहां रोना और दात पीसना होगा. मत्ती रचित सुसमचार पचीसमा ध्याय तब स्वरकर राज उन दस कुवारियों के समान होगा, जो अपनी मशाले लेकर दूले से भेट करने को निकली, उन में पाँच मूर्ख और पाँच समजदार थी. मूर्खों ने अपनी मशाले तोली, परंतु अपने साथ तेल नहीं लिया, परंतु समजदारों ने अपनी मशालों के साथ अपनी कुपियों में तेल भी भर लिया. जब दूले के आने में देर हुई, तो वे सब ओंगने लगी और सो गई. आधी रात को धूम मची, कि देखो दूला आ रहा है, उससे भेट करने के लिए चलो, तब वे सब कुवारियां उठकर अपनी मशाले ठीक करने लगी. और मूर्खों ने समसदारों से कहा, अपने तेल में से कुछ हमें भी दो, क्योंकि हमारी मशालें बुजी जाती हैं. परंतु समसदारों ने उत्तर दिया, कि कदाचित हमारे और तुम्हारे लिए पूरा न हो, भला तो यह है, कि तुम बेचने वालों के पास जाकर अपने लिए मोल ले लो. जब वे मोल लेने को जा रही थी, तो दूलहा आप होंचा, और जो तयार थी, वे उसके साथ ब्याह के घर में चली गई, और द्वार बंद किया गया. इसके बाद वे दूसरी कुवानिया भी आकर कहने लगी, हे स्वामी, हे स्वामी, हमारे लिए द्वा लिए को. क्योंकि यह उस मनुश की सी दशा है, जिसने परदेश को जाते समय अपने दासों को बुलाकर अपनी संपत्ती उनको सौप दी. उसने एक को पांच तोड, दूसरे को दो, और तीसरे को एक, अर्थात हर एक को उसकी सामर्थ के अनुसार दिया, और तब परदेश चला गया. तब जिसको पांच तोड़े मिले थे, उसने तुरंट जाकर उनसे लेन देन किया और पांच तोड़े और कमाए. इसी रीती से जिसको दो मिले थे, उसने भी दो और कमाए. परंतु जिसको एक मिला था, उसने जाकर मिट्टी खो दी और अपने स्वामी के तुने मुझे पांच तोड़े सौपे थे, देख, मैंने पांच तोड़े और कमाए हैं। उसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य हे अच्छे और विश्वास योग्यदास। तु थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बहुत पस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा अपने स्वामी के आनंद में संभागी हो। तब जिसको एक तोड़ा मिला था, उसने आकर कहा, हे स्वामी, मैं तुझे जानता था कि तु कठोर मनुष्य है, तु जहां कहीं नहीं बोता, वहां काटता है, और जहां नहीं छीटता, वहीं से बटोडता है। सो मैं डर गिया और जाकर तेरा तोड़ा मिट्टी में चिपा दिया। देख, जो तेरा है, वह यह है। उसके स्वामी ने उसे उत्तर दिया, कि हे दुष्ट और आलसी दास। जब यह तु जानता था कि जहां मैंने नहीं बोया, वहां से काटता हू। और जहां मैंने नहीं छीटा, वहां तो तुझे चाहिए था कि मेरा रुपिया सर्राफों को दे देता, तब मैं आकर अपना धन ब्याद समेत ले लेता, इसलिए वह तोड़ा उससे ले लो, और जिसके पास दस तोड़े हैं उसको दे दो, क्योंकि जिस किसी के पास है उसे और दिया जाएगा, और उसके पास बह के अंधेरे में डाल दो, जहां रोना और दांत पीसना होगा, जब मनुश का पुत्र अपनी महिमा में आएगा, और सब स्वर्ग दूत उसके साथ आएंगे, तो वह अपनी महिमा के सिहासन पर विराजमान होगा, और सब जातियां उसके सामने इखटी की जाएंगी, और ज ख़ली करेगा, तब राजा अपनी दाहिनी और वालों से कहेगा, हे मेरे पिता के धन्य लोगो, आओ, उस राज के अधिकारी हो जाओ, जो जगत के आदी से तुम्हारे लिए तैयार किया हुआ है, क्योंकि मैं भूका था, और तुमने मुझे खाने को दिया, मैं पियासा तुमने मुझे पानी पिलाया, मैं परदेशी था, तुमने मुझे अपने घर में ठहराया, मैं नंगा था, तुमने मुझे कपड़े पहिनाए, मैं बिमार था, तुमने मेरी सुधी ली, मैं बंदिग्रह में था, तुम मुझ से मिलने आए, तब धर्मी उसको उत्तर कि हे प्रभु, हमने कब तुझे भूका देखा और खिलाया, या प्यासा देखा और पिलाया, हमने कब तुझे परदेशी देखा और अपने घर में ठहराया, या नंगा देखा और कपले पहनाए, हमने कब तुझे बिमार या बंदी ग्रह में देखा और तुझसे मिलने आए तब राजा उन्हें उत्तर देगा मैं तुम से सच कहता हूँ कि तुमने जो मेरे इन छोटे से छोटे भाईयों में से किसी एक के साथ किया वैं मेरे ही साथ किया तब वैं बाई और वानों से कहेगा हे श्रापित लोगो मेरे सामने से उस अनन्त आग में चले जाओ जो शैतान और उसके दूतों के लिए तयार की गई है क्योंकि मैं भूका था और तुमने मुझे खाने को नहीं दिया मैं प्यासा था और तुमने मुझे पानी नहीं पिलाया मैं परदेशी था और तुमने मुझे अपने घर में नहीं ठराया, मैं नंगा था और तुमने मुझे कपड़े नहीं पिनाये, बिमार और बंदी ग्रह में था और तुमने मेरी सुधी न ली, तब वे उत्तर देंगे कि हे प्रभु, हमने तुझे कब भूका या प्यासा या परदेशी या या बिमार या बंदी ग्रह में देखा और तेरी सेवा टहल न की, तब वे उन्हें उत्तर देगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि तुमने जो इन छोटे से छोटों में से किसी एक के साथ नहीं किया, वे मेरे साथ भी नहीं किया, और यह अनंत दंड भोगेंगे, परंतु धर्मी अनंत जीवन में प्रवेश करेंगे, मत्ती रचित सु समचार चब्वीस मा ध्याए, जब ईशु ये सब बातने कह चुका, तो अपने चेलों से कहने लगा, तुम जानते हो कि दो दिन के बाद फसय का पर्भ होगा, और मनुष का पुत्र कुरूस पर चढ़ाय जान कि ईशु को छल से पकड़ कर मार डालें, परंतु वे कहते थे कि पर्व के समय नहीं, कहीं ऐसा नहों कि लोगों में बल्वा मत जाए, जब ईशु बैतनिहा में शमौन कोढ़ी के घर में था, तो एक स्त्री संगमरमर के पात्र में बहुमोल इत्र लेकर उसके पास आई, औ यह तो अच्छे दाम पर बिक कर कंगालों को बाटा जा सकता था, यह जानकर ईशु ने उन से कहा, स्त्री को क्यों सताते हो, उसने मेरे साथ भलाई की है, कंगाल तुम्हारे साथ सदा रहते हैं, परंतु मैं तुम्हारे साथ सदैव न रहूंगा, उसने मेरी देह पर जो यह इत्र उंडेला है, वह मेरे गाले जाने के लिए किया है, मैं तुम से सच कहता हूं, कि सारे जगत में जहां कहीं यह सुसमचार परचार किया जाएगा, वहां उसके इस काम का वरणन भी उसके समरन में किया जाएगा, तब यहूदा इसकरियोती नाम बारा चेलों में से एक ने महायाजुकों के पास जाकर कहा, यदि मैं उसे तुमारे हाथ पकड़वा दू, तुम मुझे क्या दोगे, उन्होंने उसे तीस चांदी के सिक्के तॉल कर दे दिये, और वह उसी समय से उसे पकड़वाने का अवसर ढूनने लगा, अक्मीरी रोटी के पर्ब के पहले दिन, चेले ईशु के पास आकर पूशन लगे, तु कहा चाहता है कि हम तेरे लिए फसर खाने की तयारी करें, उसने कहा नगर में फुलाने के पास जाकर उससे कहो, कि गुरु कहता है कि मेरा समय निकट है, मैं अपने चेलों के साथ तेर मैं यहां पर्ब मनाऊंगा, सो चेलों ने ईशु की आगया मानी और फसर तयार किया, जब सांजवी तुवे बारहों के साथ भोजन करने के लिए बैठा, जब वे खा रहे थे तो उसने कहा, मैं तुम से सच कहता हूँ कि तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा, इस पर वे बहुत उदास वे, और हर एक उससे पूछने लगा, हे गरू, क्या वे मैं हूँ? उसने उतर दिया, कि जिसने मेरे साथ थाली में हाथ डाला है, वही मुझे पकड़वाएगा, मनुष का पुत्र तो जैसा उसके विशे में लिखा है, जाता ही है, परंत उस मनुष के ल वाने वाले यहुदा ने कहा, कि हे रभी, क्या वे मैं हूँ? उसने उससे कहा, तू कह चुका. जब वे खा रहे थे, तो ईशुने रोटी ली, और आशीश मांग कर तोड़ी, और चेलों को दे कर कहा, लो, खाओ, यह मेरी दे है. फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया, और उन्हें दे कर कहा, तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि यह वाचा का मेरा वहलोहु है, जो बहुतों के लिए पापों की क्षमा के निमित बहाया जाता है. मैं तुम से कहता हूँ, कि दाख का यह रस उस दिन तक कभी न पियूँगा, जब तक तुमारे साथ अपने गाकर जयतून पहाड़ पर गए, तब इशु ने उनसे कहा, तुम सब आज ही रात को मेरे विशे में ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखाए कि मैं चरवाहे को मारूंगा और जुन्ड की भेणे तितर बितर हो जाएंगी, परंतु मैं अपने जी उठने के बाद तुम से पहले गलील को जाओंगा, इस पर पतरस ने उससे कहा, यदी सब तेरे विशे में ठोकर खाएं तो खाएं, परंतु मैं कभी भी ठोकर ना खाओंगा, इशु ने उससे कहा, मैं तुझ से सच कहता हूँ, कि आज ही रात को मुर्गे के बांग देने से पहले, तु तीन बार मुझ स मुकर जाएगा, पतरस ने उससे कहा, यदी मुझे तेरे साथ मरना भी हो, तो भी मैं तुझ से कभी न मुकरूंगा, और ऐसा ही सब चेलों ने भी कहा। तब उसने उनसे कहा, मेरा जी बहुत उदास है, यहां तक की मेरे प्राण निकला चाहते हैं, तुम यही ठहरो और मेरे साथ जागते रहो। फिर वे थोड़ा और आगे बढ़कर मुझे बलगिरा और यह प्रार्थना करने लगा, कि हे मेरे पिता, यदी हो सके, तो यह कट दोरा मुझ से टल जाए, तो भी जैसा मैं चाहता हूँ, वैसा नहीं, परन्तु जैसा तू चाहता है, वैसा ही हो। फिर चलों के पास आकर उन्हें सोते पाया, और पत्रस से कहा, क्या तुम मेरे साथ एक घड़ी भी न जा सके? जाकते रहो, और प्रार्थना करते रहो, कि तुम परिक्षा में ना पड़ो, आत्मा तो तयार है, परंतु शरीर दुर्बल है, फिर उसने दूसरी बार जाकर यह प्रार्थना की, कि हे मेरे पिता, यदि यह मेरे पिये बिना नहीं हट सकता, तो तेरी इक्षा पुरी हो। तब उसने आकर उन्हें फिर सोते पाया, क्योंकि उनकी आँखे नीन से भरी थी, और उन्हें छोड़कर फिर चला गया, और वही बात फिर कहकर तीसरी बार प्रार्थना की, तब उसने चिलों के पास आकर उनसे कहा, अब सोते रहो, और विश्राम करो, देखो घड़ी पहुची है, और मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है, उठो चलें, देखो, मेरा पकड़ने वाला निकटा पहुचा है, वह यह कही रहा था, कि देखो यहूदा, जो बारहों में से एक था आया, और उसके साथ महायाजकों और लोगों के पुरिन और तुरंत इशु के पास आकर कहा, हे रबी, नमस्कार, और उसको बहुत चुमा, इशु ने उससे कहा, हे मित्र, जिस काम के लिए तू आया है, उसे कर ले, तब उन्होंने पास आकर इशु पर हाथ डाले, और उसे पकड़ लिया, और देखो इशु के साथियों में से ए अपनी तलवार काठी में रख ले, क्योंकि जो तलवार चलाते हैं, वे सब तलवार से नाश किये जाएंगे, क्या तु नहीं समस्ता कि मैं अपने पिता से बिंती कर सकता हूँ, और वे स्वर्दूतों की बारा पल्टन से अधिक मेरे पास अभी उपस्थित कर देगा, पर मुझे डाकू के समान पकड़ने के लिए निकले हो, मैं हर दिन मंदिर में बैट कर उबदेश दिया करता था, और तुमने मुझे नहीं पकड़ा, परन्तु यह सब इसले हुआ, कि भविश्दक्ताओं के वचन पूरे हो, तब सब चेले उसे छोड़ कर भाग गए। और इश्यू के पकड़ने वाले उसको काइफा नाम महायाजक के पास ले गए, जहां शास्त्री और पुरुनिये इखटे हुए थे, और पत्रस दूर से उसके पीछे-पीछे महायाजक के आंगन तक गया, और भीतर जाकर अंत देखने को प्यादों के साथ बैठ गया। अंत में दो जनों ने आकर कहा, कि इसने कहा है कि मैं परमेश्वर के मंदिर को ढ़ा सकता हूँ और उससे तीन दिन में बना सकता हूँ, तब महायाजक ने खड़े होकर उससे कहा, क्या तु कोई उत्तर नहीं देता, ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं, पर तुम से कह दे, यिश्व ने उससे कहा, तुने आप ही कह दिया, वरन मैं तुम से यह भी कहता हूँ, कि अब से तुम मनुष के पुत्र को सर्वशक्तिमान की दाहिनी ओर बैठे और अकाश के बादलों पर आते देखोगे, तब महायाजक ने अपने वस्तर फाड़ कर कहा, इसने परमेश्वर की निंदा की है, अब हमें गवाहों का क्या प्रयोजन, देखो, तुमने अभी यह निंदा सुनी है, तुम क्या समस्ते हो, उन्होंने उत्तर दिया, यह बद होने की योग्य है, तब उन्होंने उसके मुह पर थुका, और उसे घूसे मारे, और उन्हों अन्भी ने उसके पास आकर कहा, तू भी यिश्व गलीली के साथ था। उसने सब के सामने यह कहकर इंकार किया और कहा, मैं नहीं जानता, तू क्या कह रही है। जब वे बाहर देवडी में चला गया, तो दूसरी ने उसे देखकर उनसे जो वहां थे कहा, यह भी तो इश्व नास्री के साथ था। उसने शपत खाकर फिर इंकार किया, कि मैं उस मनुष को नहीं जानता। थोड़ी देर की बाद जो वहां खड़े थे, उन्होंने पत्रस के पास आकर उससे कहा, सच मुझ, तू भी उन में से एक है, क्योंकि तेरी बोली, तेरा भेद खोल देती है। तब वह धिकार देने और शपत खाने लगा, कि मैं उस मनुष को नहीं जानता, और तुरंत मुर्ग ने बांग दी। तब पत्रस को ईश्यू की कहीवी बात स्मरण आई, कि मुर्ग के बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा, और वह बाहर जाकर फूट फ दालने की सम्मती की, और उन्होंने उसे बांधा और ले जाकर पिलातुस हाकिम के हाथ में सौप दिया। जब उसके पकड़वाने वाले यहुदा ने देखा कि वह दोशी धराया गया है, तो वह पश्ताया और वह तीस चांदी के सिक्के महायाजकों और पुर्णियों के पास फेर लाया और कहा, मैंने निर्दोशी को घात के लिए पकड़वा कर पाप किया है। उन्होंने कहा, हमें क्या, तु ही जान। तब वह उन सिक्कों को मंदिर में फेक कर चला गया और जाकर अपने आप को फांसी दी। महायाजकों ने उन सिक्कों को लेकर कहा, इन्हें भंडार में रखना उचित नहीं, क्योंकि यह लोहु का दाम है। सो उन्होंने सम्मत्ति करके उन सिक्कों से परदेशियों के गारने के लिए कुमार का खेत मोल ले लिया। इस कारण वह खेत आज तक लोहु का खेत कहलात है। तब जो वचन यर्मिया भष्ड़क्ता के द्वारा कहा गया था, वह पूरा हुआ, कि उन्होंने वे तीस सिक्के अर्थात उस ठहराय हुए मूल को, जिसे इस्राइल की संतान में से कितनों ने ठहराया था, ले लिये। और जैसे प्रभु ने मुझे आग्या दी थी, वैसे ही उन्हें कुमार के खेत के मूल में दे दिया। जब यिशु हाकिम के सामने खड़ा था, तो हाकिम ने उससे पूछा, कि क्या तू यहुदियों का राजा है? यिशु ने उससे कहा, तू आप ही कह रहा है। जब महायाजक और पुर्निये उस पर दोश लगा रहे थ उसने उसको एक बात का भी उत्तर नहीं दिया। यहां तक कि हाकिम को बड़ा आश्चर्य हुआ। और हाकिम की यह रीती थी कि उस पर्व में लोगों के लिए किसी एक बंधवे को जिसे वे चाहते थे छोड़ देता था। उस समय बरब्बा नाम उन्ही में का एक नामी ब लाता है क्योंकि वे जानता था कि उन्होंने उसे डाह से पकड़वाया है। जब वे न्याई की गद्धी पर बैठा हुआ था तो उसकी पत्नी ने उसे कहला भेजा कि तू उस धर्मी के मामले में हाथ न डालना क्योंकि मैंने आज स्वप्ण में उसके कारण बहुत उठाया है। महायाजकों और पुरनियों ने लोगों को उभारा कि वे बरब्बा को मांग लें और इश्यू को नाश कराएं। हाकिम ने उन से पूछा कि इन दोनों में से किसको चाहते हो कि तुम्हारे लिए छोड़ दूँ। उन्होंने कहा बरब्बा को। पिलातुस न क्या बुराई की है। परंतु वे और भी चिला चिला कर कहने लगे। वे क्रूस पर चढ़ाया जाए। जब पिलातुस ने देखा कि कुछ बन नहीं पड़ता परंतु इसके विपरीत खुलड होता जाता है। तो उसने पानी लेकर भीड के सामने अपने हाथ धोए और कहा मैं इस धर्मी के लोहु से निर्दोश हूँ, तुम ही जानो। सब लोगों ने उत्तर दिया कि इसका लोहु हम पर और हमारी संतान पर हो। इस पर उसने बरब्बा को उनके लिए छोड़ दिया और ईश्यू को खोड़े लगवा कर सौप दिया कि क्रूस पर चढ़ाया जा तब हाकिम के सिपाहियों ने इश्यू को किले में ले जाकर सारी पल्टन उसके चहूँ और इखटी की, और उसके कपले उतार कर उसे किर्मी जी बागा पहनाया, और कांटों का मुकुट गूथ कर उसके सिर पर रखा, और उसके दाहिने हाथ में सरकंडा दिया, और उसके आगे घुटने टेक कर उसे ठटे में उडाने लगे कि हे यहुदियों के राजा नमस्कार और उस पर थूका और वही सरकंडा लेकर उसके सिर पर मानने लगे। जब वे उसका ठटा कर चुके तो वे बागा उस पर से उतार कर फिर उसी के कपड़े उसे पहनाए और कुरूस पर चढ़ाने के लिए ले चले। बाहर जाते हुए उन्हें शमौन नाम एक कुरेनी मनुष मिला। उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा कि वे उसका कुरूस उठा ले चले। और उस थान पर जो गुलगता नाम की जगए अर्थात खोपली का स्थान कहलाता है पहुँच उन्होंने पित मिलाया हुआ दाखरस उसे पीने को दिया परंतु उसने चखक कर पीना न चाहा। तब उन्होंने उसे कुरूस पचढ़ाया और चिठियां डालकर उसके कपड़े बांट लिये और वहां बैठकर उसका पहरा देने लगे और उसका दोश पत्र उसके सिर के उपर लगाया कि यह यहुदियों का राजा यीश्यू है तब उसके साथ दो डाकू एक दाहने और एक बाएं कुरूसों पर चढ़ाये गए और आने जाने वाले सिर हिला हिला कर उसके निंदा करते थे और यह कहते थे कि हे मंदिर के ढाने वाले और तीन दिन में बनाने व कि इसने औरों को बचाया और अपने आपको नहीं बचा सकता यह तो इसराइल का राजा है अब कुरूस पर से उतर आए तो हम उस पर विश्वास करें उसने परमेश्वर पर भरोसा रखा है यदि वै इसको चाहता है तो अब इसे छुडा ले क्योंकि इसने कहा था कि मैं परमेश्वर का पुत्र हूं इसी प्रकार डाकू भी जो उसके साथ कुरूसों पर चढ़ाए गए थे उसकी निंदा करते थे दो पहर से लेकर तीसरे पहर तक उस सारे देश में अंधेरा चाया रहा तीसरे पहर के निकट यिश्व ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा ए उन में से कितनों ने यह सुनकर कहा वह तो एलिया को पुकारता है उन में से एक तुरंत दोड़ा और स्पंज लेकर सिरके में डुबोया और सरकंदे पर रखकर उसे चुसाया और उने कहा रह जाओ देखें एलिया उससे बचाने आता है कि नहीं तब इश्यों ने फिर और कब्रें खुल गई और सोय हुए पवित्र लोगों की बहुत लोथें जी उठीं और उसके जी उठने के बाद वे कब्रों में से निकल कर पवित्र नगर में गए और बहुतों को दिखाई दिये तब सुबेदार और जो उसके साथ ईश्यों का पहरा दे रहे थे भुई सिस्त्रियां जो गलील से ईश्यों की सेवा करती हुई उसके साथ आई थीं दूर से यह देख रही थीं उन में मरियम मगदलीनी और याकूब और योसेस की माता मरियम और जब्दी के पुत्रों की माता थीं जब सांज हुई तो यूसुफ नाम अर्मतिहा का एक धनी जो आप ही ईश्यों का चेला था आया उसने पिलातुस के पास जाकर ईश्यों की लोथ मांगी इस पर पिलातुस ने दे देने की आग्या दी यूसुफ ने लोथ को लेकर उसे उज्वल चादर में लपेता और उससे अपनी नई कबर में रखा जो उसने चट्टान में खु दूसरे दिन जो तैयारी के दिन के बात का दिन था महायाजकों और फरीसियों ने पिलातुस के पास एकटे होकर कहा हे महराज हमें स्मरण हैं कि उस भर्माने वाले ने अपने जीते जी कहा था कि मैं तीन दिन के बाद जी उठोंगा सो आग्या दे की तीसरे दिन तक कबर की रखवाली की जाए ऐसा ना हो कि उसके चेले आकर उसे चुरा ले जाएं और लोगों से कहने लगें कि वे मरे हुँओं में से जी उठा है तब पिछला धोखा पहले से भी बुरा होगा पिलातूस ने उनसे कहा तुम्हारे पास पहरवे तो हैं जाओ अपनी समझ के अनुस्सा रखवाली करो सुवे पहरवों को साथ ले कर गए और पत्थर पर मुहर लगा कर कबर की रखवाली की सब्द के दिन के बाद सब्ता के पहले दिन पहफटते ही मरियम मगदलीनी और दूसरी मरियम कबर को देखने आई और देखो एक बड़ा भुईंडोल हुआ क्योंकि प्रभु का एक दूत स्वर्ग से उत्रा और पास आकर उसने पत्थर को लुड़का दिया और उस पर बैठ गया उसका रूप बिजली कासा और उसका वस्तर पाले की नाई उज्वल था उसके भैसे पहरुए कांप उठे और म्रतक समान हो गए। और वे भै और बड़े आनंद के साथ कब्र से शीघर लोटकर उसके चेलों को समचार देने के लिए दौड गई। और देखो ईशु उन्हें मिला और कहा सलाम और उन्होंने पास आकर और उसके पाउं पकड़कर उसको दंडवत किया। तब ईशु ने उनसे कहा मत डरो मे जाही रही थी कि देखो पहरूँ में से कितनों ने नगर में आकर पूरा हाल महायाजकों से कह सुनाया। तब उन्होंने पुरुनियों के साथ इखटे होकर सम्मती की और सिपाहियों को बहुत चांदी दे कर कहा। यह कहना कि रात को जब हम सो रहे थे तो उसके चेले आकर उसे चुरा ले गए और यदि यह बात हाकिम के कान तक पहुंचेगी तो हम उसे समझा लेंगे और तुम्हें जोखिम से बचा लेंगे। सो उन्होंने रुपिये लेकर जैसा सिखाए गए थे वैसा ही किया और यह बात आज तक यहुदियों में प्रचलित है। और ग्यार और प्रत्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है। इसलिए तुम जाकर सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्रात्मा के नाम से बप्तिस्मा दो। और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आग्या दी हैं मानना सिखाओ और देखो मैं जगत के अंत तक सदैव तुम्हारे संग हूँ।